अभी तक आपने पढ़ा, तुम्हें बोला ना लंच का टाइम हो गया है, इसका मतलब लंच का टाइम हो गया है और तुम्हें मेरे साथ आज लंच करना ही होगा, कल तो वैसे भी तुमने। अरे पर मुझे काम करने तो ना यार, वैसे भी कल की मीटिंग का कुछ पता नहीं है, तुमने सब कुछ बिगाड़ दिया था, अगर अर्नव को पता चला कि तुम्हारी वजह से सब काम पेंडिंग पर छूट रहा है तो वो मुझे डांटेगा। सुना एक नंबर के फट्टू हो, हर बात पर डरते रहते हो। भाई जब आएंगे तब आन्या के साथ हनीमून मनाकर आएंगे और उनका मूड इतना अच्छा होगा कि तुम्हें कुछ भी नहीं बोलेंगे। अरे पर मेरी बात तो सुनो तुम। जीवन कुछ बोलना चाहता था लेकिन आजीविका ने उसे वहीं सोफे पर पटक दिया। जीवन अपने आप को संभालता है। ये क्या कर रही हो तुम? खाना खाओ वरना मुंह में ठूस दूंगी, आजीविका उसे धमकी देते हुए बोली। जीवन ने अपने हाथ जोड़ लिया और बोला, अच्छा अच्छा ठीक है, खा रहा हूँ। आजकल तुम मुझे बात बात पर धमकी देने लगी है, ऐसा लगने लगा है जैसे मैंने किसी आतंकवादी से प्यार कर लिया है। ये करो वरना ये कर दूंगी, अगर ये नहीं करोगे तो काट जाऊंगी, पिट जाऊंगी। आजीविका उसके पास बैठ गई और उसके चेहरे को पकड़कर उसके गाल पर किस करते हुए बोली, जब मैं कार में सुबह सुबह काम कर रही थी तब तुमने मेरा लैपटॉप तोड़ दिया था, मैंने कम से कम तुम्हारे साथ इतना बुरा तो नहीं किया है। जीवन उसकी बात सुन मुस्कुराते हुए उसके चेहरे की तरफ देखा है। अच्छा ये सब छोड़ो, ये बताओ क्या तुमने भाभी से बात की थी? नहीं, मैंने आन्या से कॉल नहीं किया, वैसे भी वो दोनों क्वालिटी टाइम बिताने गए हैं, मैं उनको कॉल करके उनका कीमती वक्त क्यों खराब करूं, और अगर मॉम को पता चलता तो मेरी जान निकाल देती। हाँ हाँ, ऐसा कुछ भी नहीं है, भाभी तो तुम्हारी इतनी अच्छी दोस्त है, अगर तुम उन्हें कॉल करोगी तो शायद तुमसे गोसिप करेगी कि उनका हनीमून कैसा जा रहा है, जीवन हंसकर बोला। पर क्या तुम्हें अच्छा लगेगा, हम दोनों एक बेड पर है और मेरा मोबाइल रिंग करने लगे, आजीविका निवाला जीवन के मुंह में रखते हुए बोली। नहीं बिल्कुल नहीं, जीवन उसकी तरफ देख अपनी गर्दन हिलाकर बोला। हाँ वही तो है, भाई को भी ये बात पसंद नहीं आई तो हम दोनों की गर्दन उड़ा देंगे वो। जीवन उसकी बात सुन अपनी गर्दन हिलाकर बोला, हाँ ये बात तो सही कही तुमने, वैसे मेरी जान समझदार हो गई है।
हाँ वो तो मैं हूँ, आजीविका अपने बालों को झटके से पीछे करते हुए कहती है। जीवन उसकी हरकत देखकर मुस्कुरा देता है। वैसे तुमने डांट खाने के काम तो कर दिए हैं। क्या किया मैंने? आजीविका अपने कंधे उचकाकर बोली। तुमने मिस अरोड़ा का नाराज कर दिया है। हाँ, ये तो तुमने सही कहा, पर वो तुमसे इतना क्यों चिपक रही थी, मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। तुम सिर्फ मेरे हो और मेरे ही रहोगे। ओहो, मैं तुम्हारा ही हूँ, पर बाबू तुम्हें पता है वो कितना गुस्सा हो गई थी, कॉल रिसीव ही नहीं कर रही है। अगर ऐसा है तो मैं उनको सॉरी कह देती हूँ। नहीं, तुम्हें सॉरी कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने उनको मैसेज कर दिया था, सीन किया था, बट कोई रिप्लाई नहीं दिया। वो तो सच में नकचढ़ी है यार। ऐसा नहीं है, अगर कोई हमारे पास आ रहा है तो हम अगर उसकी इंसल्ट करेंगे तो ऑफकोर्स वो बुरा मानेगा ही। जीवन उसे समझाते हुए कहता है। दोनों अभी अपना लंच समाप्त करते हैं, तभी केबिन के डोर पर नॉक होता है। पियून अंदर आया, उसने जीवन और आजीविका से कुछ कहा जिसे सुन जीवन और आजीविका एक दूसरे के चेहरे की तरफ हैरानी से देखने लगते हैं। आजीविका और जीवन एक दूसरे के चेहरे की तरफ देखने लगते हैं। जब भी उन्हें बताया कि बाहर कोई और उनसे मिलने आया है। कौन आया है? सर कल वाली मैडम आई है, इतना कहकर पियून आजीविका की तरफ देखने लगता है। जीवन समझ गया कि कोई और नहीं बल्कि मौनी ही आई होगी। जीवन पियूने को देखते हुए बोला, एक काम करो, तुम उनको मीटिंग रूम में बैठा दो, मैं आता हूँ। जीवन की बात सुनकर पियून चुपचाप वहां से चला जाता है। वहीं उसके जाने के बाद आजीविका ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, क्या मिस अरोड़ा यहाँ पर आई है? कहीं कल जो कुछ भी हुआ उसके बाद मीटिंग कैंसिल तो करने नहीं आई है? हाँ, हो भी सकता है, लेकिन जो भी हो हमें देखना तो होगा ही। खैर मेरा लंच हो गया है। जीवन ने अपने हाथ में पड़ा हुआ खाने का आखिरी निवाला उसके मुंह में डाल दिया और उठकर वॉशरूम की तरफ चला गया। वहीं आजीविका उस निवाले को चबाते हुए उसकी तरफ देखती है और अपने आप से कहती है, गलती मैंने की है, मुझे बिना वजह उसके ऊपर पानी नहीं फेंकना चाहिए था, इसलिए सॉरी भी मुझे ही कहना पड़ेगा। आजीविका उठकर जीवन के पीछे पीछे वॉशरूम के अंदर आती है। जीवन उसकी तरफ देखते हुए कहता है, क्या हुआ, इतनी जल्दी जल्दी क्यों खा रही हो, आराम से खा लो।
आजीविका अपने मुंह पर अपना हाथ रखती है और अपने मुंह में भरा हुआ खाना जल्दी जल्दी चबाकर अपने गले से नीचे उतारते हुए जीवन की तरफ देखते हुए कहती है, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी, मैं तुम्हें मिस अरोड़ा के पास अकेले नहीं जाने दे सकती। तभी जीवन उसकी तरफ देखते हुए कहता है, क्या तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं है? क्या तुम कल की तरह वापस कोई सीन बनाना चाहती हो? आजीविका अपना हाथ धोती है और पानी को अपने हाथ से छिड़कते हुए अपना मुंह जीवन की ब्लेजर में साफ करती है। उसे इस वक्त जीवन का ब्लेजर कोई टॉवल की तरह लग रहा था। खैर बात यह नहीं थी, जीवन को उसके सारे हरकतें पता थी और यह भी उसके बचपन की हरकत में से एक नमूना था। देखो बात ऐसी नहीं है, लेकिन कल मैंने गलती की थी इसलिए मैं सॉरी बोलना चाहती हूँ। बाकी अगर सॉरी बोलने के बाद मैं वहाँ से चली जाऊँगी, लेकिन गलती मैंने की है तो सॉरी भी मुझे ही बोलना है, आजीविका ने उसे समझाते हुए कहा। जीवन जो कि उसे गौर से देख रहा था, अचानक उसके चेहरे पर असमंजस वाले भाव आ गए। आजीविका मुस्कुराते हुए उसके गाल खींचती है और फिर आगे की तरफ चलते हुए कहती है, चलो भी यहाँ पर खड़े रहने का इरादा है क्या? जीवन ने आजीविका की कलाई पकड़कर उसे रोक लिया, लेकिन मैंने कहा था ना मैं सॉरी कह दूंगा। आजीविका पलटकर उसके चेहरे की तरफ देखकर बोली, जब गलती की है तो सॉरी भी मुझे ही बोलना चाहिए। खैर सॉरी किस बोलना है इस बात पर ज़्यादा डिस्कशन करने की बजाय हमें चलना चाहिए, वरना मिस अरोड़ा कोई यही लगेगा कि हम उनको इग्नोर कर रहे हैं। जीवन इस बात पर आजीविका से कोई बहस नहीं करता। उसने चुपचाप अपनी गर्दन हिलाई और मुस्कुराते हुए उसके कंधे पर हाथ रखते हुए बोला, मेरी होने वाली पत्नी धीरे धीरे समझदार होती जा रही है। मैं तुम्हारी पत्नी तो हो चुकी हूँ, आजीविका ने मुस्कुराते हुए कहा और जीवन को आंख मारते हुए देखने लगती है। जीवन भी मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा है। उसके बाद उसका हाथ पकड़कर मीटिंग रूम में आ जाता है। मीटिंग रूम का दरवाज़ा खोला तो चेयर पर मौनी बैठी हुई थी। उसके हाथ में एक फाइल थी जिसमें शायद कुछ देख रही थी। कहीं दिल कैंसिल तो नहीं करने वाली है, आजीविका ने नज़र उठाकर जीवन के चेहरे को देखते हुए कहा। कुछ भी हो लेकिन हमसे गलती तो हुई है, जीवन उसकी आंखों में देखते हुए कहता है और फिर दोनों टेबल के पास पहुंचते हैं। मौनी उन दोनों की आहट सुनकर उनके चेहरे की तरफ देखने लगती है। मौनी चेयर से उठते हुए जीवन की तरफ देखती है। मौनी जीवन वो इतना ही बोलती है कि आजीविका ने पहले ही बोलना शुरू कर दिया। उसने अपनी गर्दन हल्का सा झुकाई। वो बोली, मुझे बहुत बड़ी गलती हुई है, मैं अरोड़ा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे कल आपके ऊपर पानी नहीं फेंकना चाहिए था।
मौनी ने आजीविका के चेहरे की तरफ देखा और बोली, लेकिन मैं तो। हाँ मिस अरोड़ा, मुझे पता है कि आप यहाँ पर मीटिंग कैंसिल करने आई हैं, लेकिन प्लीज़ मैंने जो भी किया उसकी सज़ा कंपनी को मत दीजिए, क्योंकि यह डील दोनों कंपनी के लिए बहुत ज़रूरी है और मैं तो बस कुछ दिनों के लिए कंपनी के अंदर हूँ, फिर मैं चली जाऊँगी, मुझे तो कुछ आता भी नहीं है। मौनी उसकी बात सुन, हाँ मैं जानती हूँ आपको यही लगता है और ये। आजीविका उसकी बात को दोबारा बीच में काटते हुए कहती है, हाँ मुझे पता है आप इसके बारे में भाई को भी बताने वाली है, लेकिन अब भाई को बता देना पर सिर्फ मेरा नाम लेकर बताना, जीवन का नाम मत लेना क्योंकि सब मैंने किया है। आजीविका शायद उसकी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं थी, सिर्फ अपनी ही बातें कहती जा रही थी। तभी जीवन ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला, शांत हो जाओ, शायद वो भी कुछ कहना चाहती हैं अज्जू। आजीविका ने अपनी नज़रें उठाकर मौनी की तरफ देखा और बोली, ओ सॉरी, मुझे नहीं पता था कि आप भी कुछ बोलना चाहती है, बताइए क्या कहना चाहती हैं। अगर आपको मुझे डांटना है तो आप डांट सकती हैं, मुझ पर गुस्सा कर सकती हैं। मौनी उसके चेहरे की तरफ देखने लगती है, तभी जीवन में उसकी हथेली को हल्का सा दबा देता है। जीवन की नज़रों को देखकर आजीविका खामोश हो जाती है। वहीं मौनी अपने हाथ में पड़ी हुई फाइल को जीवन की तरफ बढ़ाते हुए कहती है, मैंने पेपर से साइन कर दिए हैं जो कल आपने दिए थे जीवन। जीवन ने उसके चेहरे की तरफ देखा और फिर फाइल को लेते हुए बोला, प्रोजेक्ट के लिए। हाँ, और तो किस चीज़ के पेपर्स होगे, मौनी मुस्कुराते हुए कहती है। जीवन ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, इसका मतलब आपने प्रोजेक्ट कैंसिल नहीं किया है। प्रोजेक्ट कैंसिल करने वाली बात नहीं थी तो मैं ऐसा क्यों करती, मौनी ने उन दोनों के चेहरे को देखकर मुस्कुराते हुए कहा। वही दोनों उसकी बात सुनकर स्माइल करने लगते हैं। मौनी उन दोनों के पास आती है। आजीविका ने मौनी को देखते हुए कहा, थैंक यू सो मच, आपने ये डील कैंसिल नहीं की, वरना मुझे तो लगा था मेरी गलती की वजह से जीवन को बहुत डांट पड़ने वाली है, क्योंकि भाई तो बिजनेस को लेकर बहुत सीरियस है। नहीं ऐसा नहीं है, वैसे तुमने कुछ गलत नहीं किया था, अगर मैं भी तुम्हारी जगह होती तो शायद यही करती। मौनी इतना कहते हुए उसके हाथ को अपने हाथों में पकड़ लेती है।
वैसे सच बताऊं तो आप दोनों की जोड़ी बहुत अच्छी है और आप दोनों की जोड़ी देखकर ऐसा लगता है जैसे आप मीट फॉर ईच अदर हो। मौनी की बात सुन दोनों के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है और दोनों एक दूसरे के चेहरे को देखने लगते हैं। आजीविका ने मौनी से असमंजस के साथ कहा, अगर आप कल गुस्सा नहीं थी तो फिर इतना गुस्से में क्यों गई थी? अगर गुस्सा नहीं करती तो क्या करती? आपने मेरी ड्रेस खराब कर दी थी और फिर मुझे ड्रेस बदलना पड़ा। वैसे मैं मीटिंग के बाद एयरपोर्ट जाने वाली थी लेकिन मुझे घर जाना पड़ा और लेट हो गई थी, क्योंकि कल मेरी जिनके साथ मीटिंग थी कोई और नहीं बल्कि मेरे फियोन्से थे और मैं काफ़ी देरी से उनके पास पहुंची तो उनको बहुत बुरा लगा था, काफ़ी देर से वेट कर रहे थे मेरा। मौनी की बात सुनकर आजीविका का चेहरा बिल्कुल गुलाब के फूल की तरह खिल जाता है। मिस अरोड़ा आपका भी फियोन्से है, आजीविका संभालिए नज़रों से उसकी तरफ देखते हुए कहती है। वही जीवन उसकी बात सुनकर अपनी आंखें गोल गोल घुमा देता है जैसे अपने आप से कह रहा हो कि यह कैसा सवाल है। मौनी उसकी बात सुनकर हंसने लगती है। क्यों, क्या मैं इतनी बुरी दिखती हूँ? नहीं नहीं मिस अरोड़ा, आप तो बहुत खूबसूरत दिखती हैं, अगर कोई भी लड़का आपको दिखेगा तो आपकी खूबसूरती पर बिल्कुल फिदा हो जाएगा, आजीविका उसकी तारीफ करते हुए बोली। ऐसा भी नहीं है, अगर ऐसा होता तो शायद जीवन मुझ पर फिदा हो चुका होता, सही कहा ना जीवन? मौनी ने जीवन के चेहरे की तरफ देखकर कहा। वही जीवन तो बिल्कुल खामोश हो गया, जबकि आजीविका उसकी बात सुनकर जीवन की हथेली को और भी कसकर पकड़ लेती है जैसे उसे कहीं दूर जाने नहीं देना चाहती हो। अरे रिलैक्स जीवन, मैं मजाक कर रही हूँ, और आजीविका तुम सच में बहुत पजेसिव हो, मौनी ने आजीविका की तरफ देखते हुए कहा। हाँ, क्योंकि जीवन सिर्फ मेरा है और मेरा ही रहेगा, आजीविका पूरे हक के साथ जीवन के हाथ को कसकर पकड़कर बोली। मौनी बोली, गॉड तुम दोनों की जोड़ी को यूं ही सलामत रखे और तुम दोनों एक साथ रहो हमेशा। Thank you so much, Jeevan और आजीविका एक साथ कहते हैं। तुम मुझ में खोया रहे, मैं तुझ में खोई रहूं। ये जिंदगी एक दूसरे पर मरते मरते बीत जाएगी। मनी कुछ सोचते हुए जीवन की तरफ देखकर आजीविका से बोली, वैसे आजीविका क्या तुम मुझे बता सकती हो कि तुम जीवन से इतना प्यार कैसे करती हो, मीन्स रोमांस। आजीविका उसकी तरफ देखकर बोली, पर आप क्यों पूछ रही मिस अरोड़ा, रोमांस तो अपने आप आ जाता है जहां प्यार होता है।
नहीं, इस मामले में सभी लक्की नहीं होते, शायद कुछ लोगों को प्यार जताना नहीं आता, वो बस प्यार करते हैं पर रोमांस नहीं कर पाते। लेकिन आप तो इतनी प्यारी हैं मिस अरोड़ा, सामने वाले को अपने आप आपके साथ रोमांस करने का मन करता होगा। हाँ हाँ, ऐसा होता है, पर मैं उनके रोमांस को ख़राब कर देती हूँ, इसलिए मेरे फियोन्से कहते हैं मुझे कि तुम जाकर रोमांस की क्लास लेकर आओ, बहुत अनरोमांटिक हो, मिस अरोड़ा अपना दुख बताते हुए बोली। तभी मिस अरोड़ा उन दोनों को देखने लगती है और जीवन ने आजीविका के चेहरे की तरफ देखा तो आजीविका भी मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखने लगी। दोनों एक दूसरे के होंठों को देख रहे थे और अगले ही पल जीवन और आजीविका ने एक दूसरे के होंठों को आपस में कैद कर लिया। मिस अरोड़ा तो ये देखकर दंग रह जाती है, ये तो बिल्कुल साउथ इंडस्ट्री की मूवीज का सीन हो गया था। मिस अरोड़ा ने अपना मुंह खोले उन दोनों को देखना शुरू कर दिया। आप दोनों, ये, मौनी के मुंह में शब्द अटके ही रह गए। वो बेचारी तो पहली बार किसी बिजनेस कंपनी में ये सीन देख रही थी। वही जीवन और आजीविका आंखें बंद करके एक दूसरे को मदहोशी से चुम रहे थे। कुछ पलों बाद दोनों ने एक दूसरे को छोड़ दिया और आंखें खोलकर एक दूसरे के चेहरे की तरफ देखकर मुस्कुरा देते हैं। लगता है रोमांस ज़्यादा हो गया, आजीविका ने सवालिया नजरों से उसको देखते हुए कहा। हाँ हाँ, जीवन हंसते हुए उसके चेहरे को देखता है। उन दोनों का रोमांस देखकर तो अच्छे अच्छे गायब हो जाए, ये तो मिस अरोड़ा ही थी। रात का समय, मालदीवस। आन्या अर्नव की गोद में बैठी हुई थी और बड़े ही आराम से बैठकर रूम की दीवार पर लगा टीवी देख रही थी। उसने ब्राउन कलर की टी शर्ट पहनी हुई थी, नीचे कुछ भी नहीं पहन रखा था। टीवी पर कार्टून चल रहे थे। अर्नव उसे अपने हाथों से खाना खिला रहा था और आन्या के दोनों हाथ अर्नव के गले में लपेटे हुए थे। टीवी पर टॉम एंड जेरी चल रहा था। आन्या उसको देखते हुए हंस रही थी। तो अर्नव बोला, एंजल खाना खाते हुए ऐसे कार्टून नहीं देखने चाहिए, खाना गले में अटक गया तो। ही ही हे हे हा हा। आन्या तो उसकी बातें सुन हंसती ही जा रही थी। अर्नव ने उसकी हरकत देखी तो उसे खिलाना बंद कर दिया। ये देखकर आन्या ने छोटा सा मुंह बना लिया। तो अर्नव बोला, चुपचाप रिमोट दो। आन्या ने अपनी गर्दन हिलाकर उसे मना करते हुए कहा, नहीं, मैं नहीं दूंगी, आप हटा दोगे।
वो अपने पैरों को हिलाकर बोली। आन्या ने कुछ देर पहले उसे रिमोट दिया था तो अर्नव ने चैनल चेंज कर दिया था, जिसके बाद आन्या ने बच्चों की तरह हाथ पैर पटकने शुरू कर दिए थे। आन्या को मनाने के लिए अर्नव ने वापस कार्टून लगा दिया था और उसे खाना खिलाना लगा था। वो उसका बिल्कुल बच्चों की तरह ख्याल रख रहा था, जिसके चलते वो अपने आप को बच्ची ही समझ रही थी। अर्नव ने उसे घूरते हुए देखा और रिमोट मांगने लगा तो आन्या ने रिमोट अपनी बगल के नीचे छिपा लिया। अब अर्नव ने उसे देखा और मन ही मन बोला, बीस साल की उम्र में भी बचपना, शायद कभी लोग कहते हैं कि कम उम्र वाली लड़की से शादी नहीं करनी चाहिए, ये खुद बचपने में जी रही होती है और पीरियड्स में तो। अब अर्नव ने उसके गाल को किस किया और उसके बालों को कान के पीछे करते हुए बोला, बच्चा, बस कुछ देर के लिए बंद कर दो, बाद में वापस चालू कर लेना, पक्का। नहीं अभी देखना है तो अभी देखना है, ऐसे जिद नहीं करते, तुम मेरी प्यारी एंजल हो ना। आन्या ने अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया पर तिरछी नजरों से उसे देख रहा था। प्लीज बच्चा, अर्नव रिक्वेस्ट करते हुए बोला। आन्या ने चुपचाप उसकी तरफ देखा और बोली, लेकिन मुझे रोकना नहीं, मैं बाद में देखूंगी और आपकी बात नहीं सुनूंगी। ठीक है, जैसा तुम कहो। हम। आन्या ने चुपचाप टीवी बंद कर दी। आन्या ने अचानक अपना हाथ उसके सामने करते हुए कहा, आप हमेशा मुझसे इतना ही प्यार करोगे, प्रोमिस करिए डेविल। आन्या की बात सुन अर्नव ने उसकी हथेली की तरफ देखा तो आन्या बोली, ऐसे देखना बंद करिए और प्रोमिस करिए। अर्नव ने अपना हाथ उसके हाथ पर रखते हुए कहा, ओके एंजल, प्रोमिस। अब आगे, वही दूसरी तरफ इन सभी से दूर एक सुनसान आयरलैंड, जहां पर दूर दूर तक कोई नहीं था। समुद्र की लहर जब हवा के बहाव की वजह से उठ रही थी तो उन लहरों की आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। दूर दूर तक अंधेरा फैला हुआ था। घना जंगल, पर उस जंगल में आग जल रही थी। पास जाकर देखा जाए तो ये आग नहीं थी बल्कि थी एक देहाग्नि। शायद कोई वहां पर अंतिम संस्कार कर रहा था किसी का। पर इतने बड़े आयरलैंड में कौन हो सकता था? ये एक लड़की थी जिसका चेहरा आग की लपेटा के साथ दिखाई दे रहा था। गौर रंग, खूबसूरत शरीर और उस शरीर पर बेहद कम कपड़े, बेहद पतला घुटनों से ऊपर तक एक स्कर्ट पहना हुआ था जो भी हवा के साथ उड़ रहा था। उस लड़की की आंखों में एक अजीब सा गुस्सा था, ऐसा गुस्सा कि जैसे वो सब कुछ खत्म कर देना चाहती हो। उस लड़की के चेहरे पर किसी का कोई खौफ नहीं था, वो तो बस डराना जानती थी। शायद डर उसके अंदर से खत्म हो चुका था।
वही उस लड़की के सामने एक लड़की और खड़ी थी जो उस लड़की की असिस्टेंट थी। ये लड़की जो अग्नि को देख रही थी वो कोई और नहीं बल्कि डेविड की बहन थी और उसकी आंखों ने बेहिसाब नफरत और गुस्सा दिखाई दे रही थी, जिसे देखकर समझा जा सकता था कि उसे इस वक्त कितना गुस्सा आ रहा था। वो उस जलती हुई आग को देखकर बोली, किसने मेरा है मेरे भाई को? वही उसकी सेक्रेटरी जो उसके चेहरे के एक्सप्रेशन देख रही थी वो अपनी नज़रें नीचे करते हुए बोली, अर्नव सिंघानिया। ये नाम सुनते ही उसके चेहरे के हाव भाव बदल गए। सुनसान घना जंगल और सामने समुद्र, विशाल समुद्र जिसमें लहरें उठ रही थी, आसमान में चांद चमक रहा था और चांद की परछाई उन लहरों से गुजर रही थी, जबकि वही रेत पर देहाग्नि जल रही थी। और उस लड़की ने जब अपनी सेक्रेटरी की बात सुनी तो उसे देखने लगती है, उसके चेहरे पर बिल्कुल हैरानी और गुस्से वाले एक्सप्रेशन थे, एक नफरत का भाव उसके चेहरे पर दिखाई दे रहा था। ये लड़की कोई और नहीं बल्कि डेविड की बहन अमायरा है। डेविड जिसका रियल नेम ध्रुव डिसूजा था, जिसने अपनी एक अलग दुनिया बनाई थी और उसके पास फॉरेन वीजा था। एक इंडियन सिटीज़न जिसे काफ़ी सालों पहले अपनी सिटीज़नशिप छोड़ दी थी, लेकिन उसकी बहन अमायरा जो आज भी एक बड़ा बिजनेस चलती थी। हालांकि डेविड की बहन को दुनिया में कोई नहीं जानता था, शायद डेविड के पूरे परिवार को कोई नहीं जानता था। वैसे तो अमायरा अपने भाई से काफ़ी सेक्रेटली बात किया करती थी क्योंकि दुनिया के सामने वो अपने रिश्ते को नहीं लाना चाहते थे। हमारा अपनी कंपनी की एक ज़रूरी डील के लिए जब बाहर गई तब अचानक उसे खबर मिली कि उसका भाई डेविड मर जा चुका है। वो अपने भाई की लाश को उस तरीके से विदा नहीं कर पाई जिस तरीके से उसे करना था। उसे अपने भाई को एक सुनसान जगह है, एक सुनसान आइलैंड पर सिर्फ जलाकर विदा करना पड़ रहा था। अर्नव सिंघानिया, उसने मारा है मेरे भाई को, यह वही है ना, इसके बारे में हमेशा भैया बोला करते थे। अमायरा ने अपनी सेक्रेटरी की तरफ देखते हुए कहा। इसकी सेक्रेटरी अपनी गर्दन हिलाते हुए कहती है, हाँ हाँ मैम वही है, माफिया वर्ल्ड का लीडर जिसके साथ डेविड सर की काफ़ी समय से कोल्ड वॉर भी चल रही थी और डेविड सालों से मारकर माफिया वर्ल्ड पर अपना नाम कायम करना चाहते थे। अमायरा की सेक्रेटरी अपनी नज़रें झुकाकर उससे बात कर रही थी क्योंकि इस वक्त हमारा के चेहरे पर गुस्सा देखकर वो बुरी तरह डर रही थी। उसे डर था कि कहीं सामने जल रही आग में अमायरा उसे बिना जला दे। अमायरा भी बिल्कुल अपने भाई की तरह थी, गुस्से में बिल्कुल पागल हो जाती थी।
वैसे तो अमायरा के दादा एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, लेकिन जब डेविड महज 22 साल का था तब उसके डैड और उसकी मॉम मारी गई। जब उनकी मौत हुई तो अमायरा महज एक महीने की थी और तब से डेविड ने ही उसे पाला था, लेकिन दुनिया से छुपाकर उसने कभी दुनिया के सामने नहीं आने दिया कि हमारा उसकी बहन है। देखा जाए तो अब हमारा 25 साल की बेहद खूबसूरत लड़की हो चुकी थी, उसे कोई भी देखा तो बस उसकी खूबसूरती में खो जाता, लेकिन सबसे बड़ी बात ये थी कि अपने भाई की तरह उसके दिल में भी प्यार बिल्कुल नहीं था। वो एक बेहद क्रूर और निर्दयी लड़की हो गई थी। जो भी उसके खिलाफ जाता उसे दुनिया से ख़त्म करते थे, उसके लिए किसी की जान लेना कोई बड़ी बात नहीं थी। देखा जाए तो एक तरह से अमायरा अपने भाई के नक्शे कदम पर ही चल रही थी। अमायरा घुटनों के बल बैठ गई और सामने चलती हुई आग को देखते हुए कहती है, आकाश भैया मैं आपके साथ होती आपको कुछ भी नहीं होने देती, मेरे दोनों भाइयों को मार दिया उसे अर्नव सिंघानिया ने, मैं उसे चैन से नहीं जीने दूंगी। अमायरा की आंखों में एक नफरत, जुनून और जिद्दी थी। उसकी आंखों को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे ज्वालामुखी की आग उसकी आंखों में भड़क रही हो। दिल में बेतहाशा नफरत, उसने आसमान की तरफ देखा और जोर से चिल्ला पती। उसकी जीत इतनी डरावनी और इतनी दर्द से भरी हुई थी कि पूरा जंगल समुद्र और लहरों एक पल के लिए काम पर जाती है। हमारा की सेक्रेटरी ने अपने आप को सिकुड़ लिया। अमायरा की जीत सुनकर उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। अमायरा ने अपनी सेक्रेटरी के चेहरे की तरफ देखा और बोली, अर्नव सिंघानिया की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है? उसकी उसकी कमजोरी, उसका परिवार और उसका प्यार। अमायरा की सेक्रेटरी ने डरते हुए कहा। प्यार? क्या नाम है उसके प्यार का? कौन है वो? अमायरा ने अपनी सेक्रेटरी की तरफ देखते हुए कहा। अमायरा के चेहरे पर बेहद अजीब एक्सप्रेशन आ गए थे, बेहद डरावने से। वो उसकी वाइफ आन्या अर्नव सिंघानिया। अर्नव सिंघानिया ने ये कहा है कि उसे अपनी वाइफ से बहुत प्यार है। कुछ दिन पहले ही एक इंटरव्यू में अमायरा एक सनक से उसके चेहरे की तरफ देखती है और कहती है, आन्या अर्नव सिंघानिया बहुत प्यारा नाम है। फिर अमायरा ने सामने जलती हुई आग को देखते हुए कहा, मैं अपने भाई की कसम खाकर कहती हूँ, मैं बर्बाद कर दूंगी अर्नव सिंघानिया को और उसकी मोहब्बत को दूर कर दूंगी, उसे उसकी मोहब्बत से कि वो अपना सब कुछ बर्बाद कर लेगा। कहते हुए अमायरा के चेहरे पर बेतहाशा नफरत दिखाई दे रही थी।
वहीं दूसरी तरफ मालदीव्स के रिजॉर्ट में आन्या के पीरियड्स के साथ दिन तो हो गए थे, लेकिन आज कुछ स्पेशल था। आन्या ने इंस्टाग्राम के कुछ पोस्ट देख लिए थे, जिसके बाद उसे भी अपने हनीमून की फ़ोटो शूट करवानी थी और इसलिए सुबह से अर्नव से जिद कर रही थी कि उसे फ़ोटो शूट करवानी है। प्लीज़ डेविल, मुझे करना है फ़ोटो शूट, आप क्यों मना कर रहे हो? आन्या घुटनों के बल बेड पर चलते हुए अर्नव के पास आकर उसके गले से लग जाती है। अर्नव ने उसे अपनी पीठ से आगे की तरफ किया और उसके गाल को चूमते हुए बोला, मुझे तुम्हारे फ़ोटोशूट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन तुम जिस तरह से फ़ोटोशूट करने की बात कर रही हूँ मुझे नहीं लगता कि तुम कंफर्टेबल रहोगी एंजल। आन्या ने बच्चों की तरह बनाते हुए कहा, मैं कंफर्टेबल रह लूँगी, लेकिन आप मुझे परमिशन नहीं दे रहे हो, ये गलत बात है। देखिए ना, इस लड़की ने भी तो पहन रखा है, मैं कोई स्पेशल तो नहीं हूँ। अर्नव उसके चेहरे को अपने हाथों में भरते हुए कहता है, तुम बहुत स्पेशल हो और अपने आप को किसी और से कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। अर्नव आन्या की आंखों में लगातार देखते हुए कहता है। वही अर्नव की बात सुनकर आन्या के चेहरे पर शर्म आ जाती है। उसने अर्नव से कहा, ठीक है ठीक है, बात बदलने की ज़रूरत नहीं है, आप बताएं मुझे बिकनी में फ़ोटोशूट करने देंगे या फिर नहीं। अर्नव समझ गया कि आन्या उसकी बात तो वैसे भी नहीं मानेगी। वो बोला, अच्छा ठीक है, लेकिन यहाँ पर बिकनी नहीं है तो तुम फ़ोटोशूट कैसे करवाओगी? आन्या उसकी बात सुनते ही खुशी से कूदते हुए बेड से नीचे उतरती है। वो बोली, आपको इस बात की फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इतना कहते हुए वो वार्डरोब से अपने कुछ कपड़े ढूंढने लगते हैं। अर्नव ने झांक कर वार्डरोब की तरफ देखा, आन्या अंदर से वार्डरोब में ढूंढ रही थी। अर्नव ने अपने आप से कहा, कभी कभी तो बिल्कुल समझ नहीं आता आखिर एंजल चाहती क्या है, अभी कैसी जिद है बिकनी में फ़ोटोशूट। अर्नव को फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करना इतना पसंद नहीं था, इसलिए आन्या को टालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन आन्या उसकी तो वैसे भी सुनने वाली नहीं थी। तभी आन्या कुछ कपड़े लेकर बाहर आई और अर्नव के सामने करते हुए बोली, यह मैं पहनने वाली हूँ और यह वाला आप पहनोगे। अर्नव ने जैसे ही आन्या के हाथ में पके हुए कपड़ों को देखा तो बिल्कुल हैरान हो गया। क्या मैं ये पहनूंगा? वो बिल्कुल दंग होकर बोला। वहीं दूसरी तरफ blue sea cafe, Mumbai, Maharashtra. Jeevan की कार कैसे के बाहर आकर रुकती है। जीवन कार से बाहर निकलते हुए कैफे की तरफ देखा है और बिना कुछ कहे अंदर की तरफ चला जाता है। उसके चेहरे पर असमंजस वाले भाव थे, शायद उसे किसी ने यहाँ पर बुलाया था।
जीवन आकर एक टेबल पर बैठ गया। उसने मैनन डोर की तरफ देखना शुरू कर दिया। कुछ ही देर में वहां पर उसे राघव आता हुआ दिखाई देता है। राघव के आने पर जीवन अपनी जहर से उठता है और उसे हैक करते हुए फिर वापस चेयर पर आकर बैठ जाता है। दोनों आमने सामने बैठे हुए थे। राघव अपने गूगल सुधार कर वही टेबल पर रखते हुए अपना एक हाथ चेयर पर रख लेता है और फिर दूसरे हाथ को टेबल पर रखकर अपनी उंगलियों को चलने लगता है। उसने अभी तक कुछ कहा नहीं था, बस चुपचाप टेबल को घूर रहा था। उसे इतना खामोश देखकर जीवन परेशान हो गया। वो काफ़ी बेचैन हो रहा था क्योंकि राघव ने काफ़ी जल्दबाजी में उसे वहां पर बुलाया था। बात क्या थी उसे नहीं पता था। क्या हुआ है राघव, तुम काफ़ी परेशान लग रहे हो, कोई ऐसी बात है जो तुम बताना चाहते हो लेकिन नहीं बता पा रहे हो, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है? जीवन इतना कहते हुए राघव के चेहरे को सवालिया नज़रों से देखने लगता है। वही राघव काफ़ी देर तक खामोश रहा, फिर अचानक उसने जीवन की तरफ देखा और उसके मुंह से कुछ ऐसा निकला जिसे सुनकर जीवन बिल्कुल दंग रह जाता है और अपनी चेयर से अचानक खड़ा होते हुए हैरानी से बोला, क्या कह रहे हो तुम Raghav? Audio by Sakil J X zero seven. अब तक आपने पढ़ा। मालदीव्स के रिजॉर्ट में आन्या के पीरियड्स के साथ दिन तो हो गए थे लेकिन आज कुछ स्पेशल था। आन्या ने इंस्टाग्राम के कुछ पोस्ट देख लिए थे जिसके बाद उसे भी अपने हनीमून की फ़ोटो शूट करवानी थी और इसलिए सुबह से अर्नव से जिद कर रही थी कि उसे फ़ोटो शूट करवानी है। प्लीज़ डेविल, मुझे करना है फ़ोटो शूट, आप क्यों मना कर रहे हो? आन्या घुटनों के बल बेड पर चलते हुए अर्नव के पास आकर उसके गले से लग जाती है। अर्नव ने उसे अपनी पीठ से आगे की तरफ किया और उसके गाल को चूमते हुए बोला, मुझे तुम्हारे फ़ोटोशूट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन तुम जिस तरह से फ़ोटोशूट करने की बात कर रही हूँ मुझे नहीं लगता कि तुम कंफर्टेबल रहोगी एंजल। आन्या ने बच्चों की तरह बनाते हुए कहा, मैं कंफर्टेबल रह लूँगी लेकिन आप मुझे परमिशन नहीं दे रहे हो, ये गलत बात है। देखिए ना, इस लड़की ने भी तो पहन रखा है, मैं कोई स्पेशल तो नहीं हूँ। अर्नव उसके चेहरे को अपने हाथों में भरते हुए कहता है, तुम बहुत स्पेशल हो और अपने आप को किसी और से कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं है। अर्नव आन्या की आंखों में लगातार देखते हुए कहता है। वही अर्नव की बात सुनकर आन्या के चेहरे पर शर्म आ जाती है। उसने अर्नव से कहा, ठीक है ठीक है, बात बदलने की ज़रूरत नहीं है, आप बताइए मुझे बिकनी में फ़ोटोशूट करने देंगे या फिर नहीं?
अर्नव समझ गया कि आन्या उसकी बात तो वैसे भी नहीं मानेगी। वो बोला, अच्छा ठीक है, लेकिन यहाँ पर बिकनी नहीं है तो तुम फोटो शूट कैसे करवाओगी? आन्या उसकी बात सुनते ही खुशी से कूदते हुए बेड से नीचे उतरती है। वो बोली, आपको इस बात की फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इतना कहते हुए वो वार्डरोब से अपने कुछ कपड़े ढूंढने लगते हैं। अर्नव ने झांक कर वार्डरोब की तरफ देखा, आन्या अंदर से वार्डरोब में ढूंढ रही थी। अर्नव ने अपने आप से कहा, कभी कभी तो बिल्कुल समझ नहीं आता आखिर एंजल चाहती क्या है, अभी कैसी जिद है बिकनी में फ़ोटोशूट। अर्नव को फोटोस वगैरह क्लिक करना इतना पसंद नहीं था, इसलिए आन्या को टालने की कोशिश कर रहा था, लेकिन आन्या उसकी तो वैसे भी सुनने वाली नहीं थी। तभी आन्या कुछ कपड़े लेकर बाहर आई और अर्नव के सामने करते हुए बोली, यह मैं पहनने वाली हूँ और यह वाला आप पहनोगे। अर्नव ने जैसे ही आन्या के हाथ में पके हुए कपड़ों को देखा तो बिल्कुल हैरान हो गया। क्या मैं ये पहनूंगा? वो बिल्कुल दंग होकर बोला। वहीं दूसरी तरफ blue sea cafe, Mumbai, Maharashtra. Jeevan की कार कैसे के बाहर आकर रुकती है। जीवन कार से बाहर निकलते हुए कैफे की तरफ देखा है और बिना कुछ कहे अंदर की तरफ चला जाता है। उसके चेहरे पर असमंजस वाले भाव थे, शायद उसे किसी ने यहाँ पर बुलाया था। जीवन आकर एक टेबल पर बैठ गया। उसने मैनन डोर की तरफ देखना शुरू कर दिया। कुछ ही देर में वहां पर उसे राघव आता हुआ दिखाई देता है। राघव के आने पर जीवन अपनी जहर से उठता है और उसे हैक करते हुए फिर वापस चेयर पर आकर बैठ जाता है। दोनों आमने सामने बैठे हुए थे। राघव अपने गूगल सुधार कर वही टेबल पर रखते हुए अपना एक हाथ चेयर पर रख लेता है और फिर दूसरे हाथ को टेबल पर रखकर अपनी उंगलियों को चलने लगता है। उसने अभी तक कुछ कहा नहीं था, बस चुपचाप टेबल को घूर रहा था। उसे इतना खामोश देखकर जीवन परेशान हो गया। वो काफ़ी बेचैन हो रहा था क्योंकि राघव ने काफ़ी जल्दबाजी में उसे वहां पर बुलाया था। बात क्या थी उसे नहीं पता था। क्या हुआ है राघव, तुम काफ़ी परेशान लग रहे हो, कोई ऐसी बात है जो तुम बताना चाहते हो लेकिन नहीं बता पा रहे हो, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है? जीवन इतना कहते हुए राघव के चेहरे को सवालिया नज़रों से देखने लगता है। वही राघव काफ़ी देर तक खामोश रहा, फिर अचानक उसने जीवन की तरफ देखा और उसके मुंह से कुछ ऐसा निकला जिसे सुनकर जीवन बिल्कुल दंग रह जाता है और अपनी चेयर से अचानक खड़ा होते हुए हैरानी से बोला, क्या कह रहे हो तुम राघव? अब आगे आन्या ने अर्नव की तरफ कुछ कपड़े बढ़ाते हुए कहा, आपको आज यही पहनना है। पर मैं ये कैसे पहन सकता हूँ, ये तो सिर्फ नीचे का है, ऊपर तो कुछ है ही नहीं।
तभी आन्या उसका चेहरा देखकर मोबाइल उठाकर उसके पास आती है और एक पोस्ट निकालकर उसके चेहरे के सामने करते हुए बोली, ये देखो, इसने भी तो कुछ नहीं पहना है, सिर्फ नीचे का ही पहना है, आपको बड़ी शर्म आ रही है डेविल। अर्नव ने उसकी आंखों के ऊपर अपना हाथ रख दिया और बोला, तुम कब से नंगे लड़के देखने लग गई? अर्नव आन्या को गुस्से से देख रहा था। उसे आन्या का इस तरह लड़के ताड़ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसने कहा, मैं तुम्हारा मोबाइल छीन लूंगा अगर तुमने दोबारा ऐसे लड़कों को देखा तो, और लाओ इधर मोबाइल दो, पता नहीं किस किस को फॉलो कर लेती हो। आन्या उसका हाथ अपनी आंखों से हटाते हुए बोली, मैं तो बस आपको दिखा रही थी, आप तो बात बात पर ज़रा जेलेस हो जाते हो। जेलेस होने वाली बात है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसे लड़कों को देखने की? अगर तुमने दोबारा ये सब देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अर्नव उसके मोबाइल को छीन कर उसके फॉलोअर की लिस्ट चेक करने लगता है। उसके बाद उसने सभी लड़कों को अनफॉलो कर दिया जिसे भी आन्या फॉलो करके बैठी थी। आन्या उसके पास आए और उसके माथे पर किस करते हुए बोली, आप बिना वजह इतने पेजेसिव हो रहे हो डेविल, मेरे लिए तो आप ही सबसे हॉट और सेक्सी लड़के हो। अच्छा ऐसा है, मैं तुम्हारे लिए अगर सच में इतना होता हूँ तो फिर तुम दूसरे लड़कों को ताड़ना बंद करो, अर्नव ने गुस्सा करते हुए कहा। आन्या को तो बड़ा मजा आ रहा था क्योंकि अर्नव के चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था कि वो कितना जल रहा है। आन्या का किसी और लड़के को देखना उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था। आन्या उसका हाथ पकड़कर उसे वॉशरूम के पास लाकर बोली, चलिए जल्दी से रेडी हो जाते हैं, फिर फोटोशूट भी करवाना है। अर्नव उसकी तरफ देखते हुए कहता है, नहीं रेडी हो रहा, मुझे नहीं पहनना ये सब। आन्या को उसकी बात सुनकर हंसी आती है क्योंकि अर्नव कुछ दिनों पहले तो ये कह रहा था कि आन्या को उसके सामने किसी भी बात को लेकर शर्माने की ज़रूरत नहीं है और वो अर्नव से अपनी सारी ख्वाहिश से शेयर कर सकती है, लेकिन अभी उसने आन्या से भी ज़्यादा नखरे लगना शुरू कर दिया। लेकिन आन्या के पास तो अर्नव को मनाने का सुपरहिट प्लान था। उसने कहा, अगर आप नहीं पहनेंगी तो मैं फिर दोबारा इंस्टाग्राम पर पोस्ट देखकर लड़कों को ताड़ूंगी और फिर आप मुझे रोक भी नहीं सकते। अर्नव की बात सुनकर उसे गुस्से से भरी निगाहों से देखने लगा। आनिया अपने हाथ आपस में बांधकर मुस्कुराते हुए बोली, ऐसे देखने से कुछ भी नहीं होगा, अगर आपने बात नहीं मानी तो मैं यही करूंगी।
अर्नव आन्या की बात सुनकर गुस्से से उसकी तरफ अपने कदम बढ़ाता है। आन्या उसका गुस्सा देखकर एक पल के लिए डर जाती है, लेकिन अर्नव ने अपने कदम साइड में बढ़ा दिए और वो वहां से बेड पर रखे हुए कपड़े जो केवल नीचे का व्यय था वो उठाकर आन्या के पास आता है। फिर आन्या को अपनी बाहों में उठाकर उसे अंदर ले जाता है। दूसरी तरफ मुंबई इंडिया कैफे में बैठे राघव और जीवन आपस में बात कर रहे थे। तभी राघव ने कुछ ऐसा कहा जिसे सुनकर जीवन हैरान हो गया। शेर से खड़े होकर उसने राघव की तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम सच कह रहे हो? पर यह कब हुआ? राघव ने चारों तरफ देखा, सभी कस्टमर जो वहां पर बैठे थे इन दोनों को भी देखने लगते हैं। जीवन चुपचाप वापस अपनी चेयर पर आकर बैठ गया। तभी राघव बोला, मैं पहले अपने लेवल पर पता लगाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तीन दिन से कुछ भी पता नहीं चल पाया है। डेविड की लाश जो कि पोस्टमार्टम के लिए भेजी गई थी गायब थी, लेकिन तुम्हें तो कहा था कि तुमने उसका अंतिम संस्कार कर दिया था। मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता था, ये काफ़ी दिनों पहले हुआ है और मैं चाहता था कि पहले मैं लाश ढूंढ लूं। राघव, तुम पागल हो, इतने दिन हो गए और तुम मुझे ये बात आप बता रहे हो। बट जीवन, यह कोई छोटी बात नहीं है क्योंकि डेविड कोई आम इंसान नहीं है, वो एक माफिया है। राघव ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा। वही तो बात है ना, अगर उसकी लाश को किसी ने चुराया है तो ये बहुत बड़ी बात है। और तुम कह भी रहे थे कि डेविड का कोई साथी, शायद उसकी भाई या फिर उसकी बहन, लेकिन डेविड के परिवार में तो सिर्फ उसका एक ही भाई था जिसे अर्नव ने अपने हाथों से मार दिया था, तो फिर डेविड की लाश को कौन लेकर गया? जीवन परेशान और असमंजस भाव से राघव की तरफ देखने लगता है। राघव को भी कुछ भी पता नहीं था। उसने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ इस मामले में इंफॉर्मेशन जुटाने की। राघव, जितनी जल्दी हो सकता है पता लगाओ और मैं भी अपने आदमियों को काम पर लगाता हूँ। मैं नहीं चाहता कि हम दोबारा किसी भी गलती को दोहराएं क्योंकि पिछली बार भी हमने बहुत बड़ी गलती की थी और जिसकी सज़ा हमें भुगतनी पड़ी थी। हाँ, तुम सही कह रहे हो। ठीक है। जीवन अपनी दो उंगलियों को अपने होठों पर रखते हुए राघव की तरफ देखते हुए कहता है। जीवन को इस बात की फ्रिक सता रही थी कि कहीं डेविड का साथी अर्नव और आन्या पर हमला ना कर दें, क्योंकि ये कोई छोटी बात नहीं थी। वो दोनों अकेले हनीमून पर थे, जहां पर उसके लिए कोई भी बॉडीगार्ड नहीं था, मगर अब जीवन को यही लग रहा था कि उसे अपने आदमियों को अर्नव और आन्या की हिफाजत के लिए मालदीव्स भेजना होगा।
रात का समय, सिंघानिया ग्रुप ऑफ कंपनीज। जीवन अपने रूम में किसी से बात कर रहा था कि तभी अचानक आजीविका केबिन का दरवाज़ा खोलकर अंदर आती है। जीवन में तुरंत अपने कान से मोबाइल को हटाया और दरवाजे की तरफ देखने लगता है। आजीविका ये देख लेती है, उसने जीवन को असमंजस से देखना शुरू कर दिया। कोई इम्पोर्टेंट कॉल थी क्या? मैं गलत टाइम पर तो नहीं आ गई? आजीविका उसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहती है। जीवन अपनी गर्दन हिलाते हुए कहता है, नहीं कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं थी। आजीविका ने कुछ नहीं कहा, बस उसके चेहरे को देखते हुए अपनी गर्दन हिला देती है। तभी जीवन उससे कहता है, तुम यहाँ पर क्यों आई हो वैसे? आजीविका घड़ी की तरफ इशारा करते हुए बोली, टाइम देख रहे हो तुम, दस बजे बज रहे हैं, मॉम का कॉल भी आया था, घर नहीं जाना क्या? जीवन उसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला, दस बजे बज गए, ठीक है मैं ड्राइवर को कह देता हूँ तुम घर चली जाओ, मुझे फ़िलहाल ऑफिस का कुछ काम करना है। जीवन लैपटॉप की तरफ देखने लगा तो आजीविका उसके पास आती है और उसने अपने हाथों को आपस में बांधते हुए उसे भूला शुरू कर दिया। जीवन ने अपनी नज़रें उठाकर उसकी तरफ देखा और बोला, क्या हुआ, मुझे ऐसे क्यों देख रही हो? सब एम्प्लॉय जा चुके हैं, मैं भी चली जाऊंगी, उसके बाद फिर तुम यहाँ पर अकेले क्या करोगे और जो भी काम करना है घर चलकर कर लेना, ऐसे मुझे पता है कि ज़्यादा कोई काम बचा नहीं है। जीवन उसके चेहरे की तरफ देखने लगता है, वही आजीविकाओं से घूर घूर कर देख रही थी। अगर कोई ज़रूरी बात है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हें परेशान नहीं करूंगी, लेकिन काम करने का बहाना बनाकर ऑफिस में ठहरने की ज़रूरत नहीं है। जीवन उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहता है, तुम वैसे भी मुझे एक पल के लिए भी अकेला छोड़ने वाली नहीं हो। आजीविका ने उसके गाल खींचते हुए कहा, चलो उठो, बहुत भूख लगी है, मोम ने कहा है कि आज तुम्हारा फेवरेट खाना बना है। जीवन बोला, वाओ इडली डोसा। आजीविका मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखती है और फिर उसका हाथ पकड़कर उसे खड़ा करती है। उसे खींचकर ले जाने लगी, तभी जीवन उसे रोकते हुए बोला, अरे मेरा ब्लेजर से लेने दो। आजीविका जीवन को रोकते हुए खुद ब्लेजर उठाती है, फिर उसके पीछे जाकर उसे पहनाती है। आजीविका ने उसे पीछे से हग कर लिया और अपने हाथ उसके सीने पर लाते हुए बोली, कुछ भी कहो, तुम हो तो बड़े हैंडसम, थू थू नडा ना लगे मेरे प्यार को। जीवन मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा है और फिर उसकी उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाते हुए उसकी हथेली को कसकर अपनी हथेली से चिपक लेता है।
दोनों वहां से बाहर की तरफ निकल पड़ते हैं। आन्या और अर्नव ने अपना हनीमून बहुत अच्छे से एंजॉय किया। उसके बाद आज उन दोनों के वापस इंडिया आने का टाइम था। सिंघानिया हाउस में सुबह से यही बातें हो रही थी। निर्मला, आज सारा खाना मेरे बहू और बेटे की पसंद का ही बनना चाहिए, कौशल्या जी ने ऑर्डर देते हुए कहा। वहीं निर्मला जी मुस्कुराते हुए बोली, बड़ी मैडम आप कितनी बार यह बात कहेंगे? सुबह से करीब अपने दस बार यही बात कही है और मैंने हर बार कहा है कि बन रहा है। आजीविका ने आज ऑफिस से छुट्टी ले ली थी और जीवन भी अर्नव को लेने के लिए एयरपोर्ट जाने वाला था। हालांकि अभी तक आजीविका उठी नहीं थी, वो तो अपने रूम में आराम से सो रही थी। वही जीवन सीढ़ियों से उतरते हुए अपने शर्ट के बटन बंद करते हुए कहता है, काकी आपको तो मोम का नेचर पता है, अब जब तक अर्नव और भाभी घर पर नहीं आ जाएंगे, मॉम उनको अपने हाथों से खाना नहीं खिला देगी, तब तक आपको यूं ही परेशान करने वाली है। क्यों सही कहा ना मैंने डैड? पंकज जी काउच पर बैठे हुए थे। उन्होंने अपनी आंखों से चश्मा निकाल और उसको साफ करते हुए बोले, हाँ मैं भी सुबह से यही देख रहा हूँ, देख रहा हूँ आखिर कब तक निर्मला को परेशान करने का इरादा है इनका। देखिए जी आप ही गलत कह रहे हैं, मैं किसी को भी परेशान नहीं कर रही हूँ, कौशल्या जी मुंह बनाते हुए बोली। जीवन पंकज जी के पास आकर काउच के सहारे खड़ा होकर बोला, हाँ डैड, मॉम बिल्कुल परेशान नहीं कर रही है, इन्होंने कल से मुझे 200 बार बिल्कुल नहीं कहा है कि अर्नव को एयरपोर्ट पर पिक करने जाना है। पंकज जी और निर्मला जी जीवन की बातें सुनकर हंसने लगते हैं। वही कौशल्या जी उन तीनों को घूर घूर कर देखने लगती है और फिर अपने पैर पटकते हुए बोली, आप तीनों मेरा मजाक बनाया, मैं खुद ही अपने बेटे और बहू के लिए खाना बनवा लूंगी। खून। वही निर्मला जी कौशल्या जी के पीछे पीछे किचन की तरफ चली जाती है। पंकज जी ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, और हमारी लाडली बेटी अभी तक सो रही है, उठी नहीं। मैं तो उसे उठाने गया था डैड, पर वो दो मिनट दो मिनट करके वापस सो जाती है। तुमने उसे कहा नहीं कि आज अर्नव और आन्या बेटा को लेने के लिए जाना है? कल शाम से ही उसने पूरे घर को अपने सिर पर उठाया हुआ था। डैड, आपको पता है वो जब सोती है तो फिर उठने का नाम नहीं लेती, पता नहीं इतने दिन तक ऑफिस जाने के लिए सुबह कैसे उठ रही थी।
हाँ हाँ, जाओ जाकर एक बार उठा दो, अगर तुम उसके बगैर चले गए तो तुम्हारा जीना मुश्किल कर देगी, दिन भर तुम्हें चैन से रहना नहीं देगी, इसलिए यही अच्छा है कि उसे लेकर जाना। जीवन अपने थाइज पर अपने हाथ रखते हुए बोला, ओके डैड। पंकज जी उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा देते हैं। वही जीवन दौड़ते हुए ऊपर आजीविका के रूम की तरफ चला जाता है। वो झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर आता है, लेकिन अंदर का नज़ारा देखकर उसने अपना सिर्फ पीट लिया। दरअसल आजीविका जमीन पर गिरी हुई थी, मतलब फ्लो पर गिरी हुई थी और बेड पर सोते सोते कब नीचे आ गई उसे भी पता नहीं था। कंबल को उसने अपने चारों तरफ लपेटा हुआ था। ये लड़की शादी के बाद मुझे तो रात भर सोने नहीं देगी, बार बार अगर नीचे गिरी और वापस मुझे ऐसे उठाकर सुलाना पड़ा तो मैं पागल हो जाऊंगा, कहीं रात को इसे बेड पर बांध कर सोने की नौबत न आ जाए, जीवन अपने आप से कह रहा था। वही आजीविका अपने हाथ फैलाकर ब्लैंकेट को अपने सीने से नीचे तक लपेटकर फ्लो पर सो रही थी। धारावाहिक जारी है। क्या अमायरा अपने बदले की आग में कामयाब हो पाएगी या फिर अपने भाई के तरह वो भी अपनी जान खो देगी? आन्या ने अर्नव की तरफ कुछ कपड़े बाते हुए कहा, आपको आज यही पहनना है। पर मैं ये कैसे पहन सकता हूँ, ये तो सिर्फ नीचे का है, ऊपर तो कुछ है ही नहीं। तभी आन्या उसका चेहरा देखकर मोबाइल उठाकर उसके पास आती है और एक पोस्ट निकालकर उसके चेहरे के सामने करते हुए बोली, ये देखो, इसने भी तो कुछ नहीं पहना है, सिर्फ नीचे का ही पहना है, आपको बड़ी शर्म आ रही है डेविल। अर्नव ने उसकी आंखों के ऊपर अपना हाथ रख दिया और बोला, तुम कब से नंगे लड़के देखने लग गई? अर्नव आन्या को गुस्से से देख रहा था। उसे आन्या का इस तरह लड़के ताड़ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसने कहा, मैं तुम्हारा मोबाइल छीन लूंगा अगर तुमने दोबारा ऐसे लड़कों को देखा तो, और लाओ इधर मोबाइल दो, पता नहीं किस किस को फॉलो कर लेती हो। आन्या उसका हाथ अपनी आंखों से हटाते हुए बोली, मैं तो बस आपको दिखा रही थी, आप तो बात बात पर ज़रा जेलेस हो जाते हो। जेलेस होने वाली बात है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसे लड़कों को देखने की? अगर तुमने दोबारा ये सब देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अर्नव उसके मोबाइल को छीन कर उसके फॉलोअर की लिस्ट चेक करने लगता है। उसके बाद उसने सभी लड़कों को अनफॉलो कर दिया जिसे भी आन्या फॉलो करके बैठी थी। आन्या उसके पास आए और उसके माथे पर किस करते हुए बोली, आप बिना वजह इतने पेजेसिव हो रहे हो डेविल, मेरे लिए तो आप ही सबसे हॉट और सेक्सी लड़के हो। अच्छा ऐसा है, मैं तुम्हारे लिए अगर सच में इतना होता हूँ तो फिर तुम दूसरे लड़कों को ताड़ना बंद करो, अर्नव ने गुस्सा करते हुए कहा।
आन्या को तो बड़ा मजा आ रहा था क्योंकि अर्नव के चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था कि वो कितना जल रहा है। आन्या का किसी और लड़के को देखना उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था। आन्या उसका हाथ पकड़कर उसे वॉशरूम के पास लाकर बोली, चलिए जल्दी से रेडी हो जाते हैं, फिर फोटोशूट भी करवाना है। अर्नव उसकी तरफ देखते हुए कहता है, नहीं रेडी हो रहा, मुझे नहीं पहनना ये सब। आन्या को उसकी बात सुनकर हंसी आती है क्योंकि अर्नव कुछ दिनों पहले तो ये कह रहा था कि आन्या को उसके सामने किसी भी बात को लेकर शर्माने की ज़रूरत नहीं है और वो अर्नव से अपनी सारी ख्वाहिश से शेयर कर सकती है। लेकिन अभी उसने आन्या से भी ज़्यादा नखरे लगना शुरू कर दिया। लेकिन आन्या के पास तो अर्नव को मनाने का सुपरहिट प्लान था। उसने कहा, अगर आप नहीं पहनेंगी तो मैं फिर दोबारा इंस्टाग्राम पर पोस्ट देखकर लड़कों को ताड़ूंगी और फिर आप मुझे रोक भी नहीं सकते। अर्नव की बात सुनकर उसे गुस्से से भरी निगाहों से देखने लगा। आनिया अपने हाथ आपस में बांधकर मुस्कुराते हुए बोली, ऐसे देखने से कुछ भी नहीं होगा, अगर आपने बात नहीं मानी तो मैं यही करूंगी। अर्नव आन्या की बात सुनकर गुस्से से उसकी तरफ अपने कदम बढ़ाता है। आन्या उसका गुस्सा देखकर एक पल के लिए डर जाती है, लेकिन अर्नव ने अपने कदम साइड में बढ़ा दिए और वो वहां से बेड पर रखे हुए कपड़े जो केवल नीचे का व्यय था वो उठाकर आन्या के पास आता है। फिर आन्या को अपनी बाहों में उठाकर उसे अंदर ले जाता है। दूसरी तरफ मुंबई इंडिया कैफे में बैठे राघव और जीवन आपस में बात कर रहे थे। तभी राघव ने कुछ ऐसा कहा जिसे सुनकर जीवन हैरान हो गया। शेर से खड़े होकर उसने राघव की तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम सच कह रहे हो? पर यह कब हुआ? राघव ने चारों तरफ देखा, सभी कस्टमर जो वहां पर बैठे थे इन दोनों को भी देखने लगते हैं। जीवन चुपचाप वापस अपनी चेयर पर आकर बैठ गया। तभी राघव बोला, मैं पहले अपने लेवल पर पता लगाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तीन दिन से कुछ भी पता नहीं चल पाया है। डेविड की लाश जो कि पोस्टमार्टम के लिए भेजी गई थी गायब थी, लेकिन तुम्हें तो कहा था कि तुमने उसका अंतिम संस्कार कर दिया था। मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता था, ये काफ़ी दिनों पहले हुआ है और मैं चाहता था कि पहले मैं लाश ढूंढ लूं। राघव, तुम पागल हो, इतने दिन हो गए और तुम मुझे ये बात आप बता रहे हो। बट जीवन, यह कोई छोटी बात नहीं है क्योंकि डेविड कोई आम इंसान नहीं है, वो एक माफिया है। राघव ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा।
वही तो बात है ना, अगर उसकी लाश को किसी ने चुराया है तो ये बहुत बड़ी बात है। और तुम का भी रहे थे कि डेविड का कोई साथी, शायद उसकी भाई या फिर उसकी बहन, लेकिन डेविड के परिवार में तो सिर्फ उसका एक ही भाई था जिसे अर्नव ने अपने हाथों से मार दिया था, तो फिर डेविड की लाश को कौन लेकर गया? जीवन परेशान और असमंजस भाव से राघव की तरफ देखने लगता है। राघव को भी कुछ भी पता नहीं था। उसने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ इस मामले में इंफॉर्मेशन जुटाने की। राघव, जितनी जल्दी हो सकता है पता लगाओ और मैं भी अपने आदमियों को काम पर लगाता हूँ। मैं नहीं चाहता कि हम दोबारा किसी भी गलती को दोहराएं, क्योंकि पिछली बार भी हमने बहुत बड़ी गलती की थी और जिसकी सज़ा हमें भुगतनी पड़ी थी। हाँ, तुम सही कह रहे हो। ठीक है। जीवन अपनी दो उंगलियों को अपने होठों पर रखते हुए राघव की तरफ देखते हुए कहता है। जीवन को इस बात की फ्रिक सता रही थी कि कहीं डेविड का साथी अर्नव और आन्या पर हमला ना कर दें, क्योंकि ये कोई छोटी बात नहीं थी। वो दोनों अकेले हनीमून पर थे, जहां पर उसके लिए कोई भी बॉडीगार्ड नहीं था, मगर अब जीवन को यही लग रहा था कि उसे अपने आदमियों को अर्नव और आन्या की हिफाजत के लिए मालदीव्स भेजना होगा। रात का समय, Singhania group of companies. Jeevan अपने रूम में किसी से बात कर रहा था कि तभी अचानक आजीविका केबिन का दरवाज़ा खोलकर अंदर आती है। जीवन में तुरंत अपने कान से मोबाइल को हटाया और दरवाजे की तरफ देखने लगता है। आजीविका ये देख लेती है, उसने जीवन को असमंजस से देखना शुरू कर दिया। कोई इम्पोर्टेंट कॉल थी क्या? मैं गलत टाइम पर तो नहीं आ गई? आजीविका उसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहती है। जीवन अपनी गर्दन हिलाते हुए कहता है, नहीं, कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं थी। आजीविका ने कुछ नहीं कहा, बस उसके चेहरे को देखते हुए अपनी गर्दन हिला देती है। तभी जीवन उससे कहता है, तुम यहाँ पर क्यों आई हो वैसे? आजीविका घड़ी की तरफ इशारा करते हुए बोली, टाइम देख रहे हो तुम, दस बजे बज रहे हैं, मॉम का कॉल भी आया था, घर नहीं जाना क्या? जीवन उसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला, दस बजे बज गए, ठीक है मैं ड्राइवर को कह देता हूँ तुम घर चली जाओ, मुझे फ़िलहाल ऑफिस का कुछ काम करना है। जीवन लैपटॉप की तरफ देखने लगा तो आजीविका उसके पास आती है और उसने अपने हाथों को आपस में बांधते हुए उसे भूला शुरू कर दिया। जीवन ने अपनी नज़रें उठाकर उसकी तरफ देखा और बोला, क्या हुआ, मुझे ऐसे क्यों देख रही हो? सब एम्प्लॉय जा चुके हैं, मैं भी चली जाऊंगी, उसके बाद फिर तुम यहाँ पर अकेले क्या करोगे और जो भी काम करना है घर चलकर कर लेना, ऐसे मुझे पता है कि ज़्यादा कोई काम बचा नहीं है।
जीवन उसके चेहरे की तरफ देखने लगता है, वही आजीविका उसे घूर घूर कर देख रही थी। अगर कोई ज़रूरी बात है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हें परेशान नहीं करूंगी, लेकिन काम करने का बहाना बनाकर ऑफिस में ठहरने की ज़रूरत नहीं है। जीवन उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहता है, तुम वैसे भी मुझे एक पल के लिए भी अकेला छोड़ने वाली नहीं हो। आजीविका ने उसके गाल खींचते हुए कहा, चलो उठो, बहुत भूख लगी है, मोम ने कहा है कि आज तुम्हारा फेवरेट खाना बना है। जीवन बोला, वाओ इडली डोसा। आजीविका मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखती है और फिर उसका हाथ पकड़कर उसे खड़ा करती है। उसे खींचकर ले जाने लगी, तभी जीवन उसे रोकते हुए बोला, अरे मेरा ब्लेजर से लेने दो। आजीविका जीवन को रोकते हुए खुद ब्लेजर उठाती है, फिर उसके पीछे जाकर उसे पहनाती है। आजीविका ने उसे पीछे से हग कर लिया और अपने हाथ उसके सीने पर लाते हुए बोली, कुछ भी कहो, तुम हो तो बड़े हैंडसम, थू थू नडा ना लगे मेरे प्यार को। जीवन मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा है और फिर उसकी उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाते हुए उसकी हथेली को कसकर अपनी हथेली से चिपक लेता है। दोनों वहां से बाहर की तरफ निकल पड़ते हैं। आन्या और अर्नव ने अपना हनीमून बहुत अच्छे से एंजॉय किया। उसके बाद आज उन दोनों के वापस इंडिया आने का टाइम था। सिंघानिया हाउस में सुबह से यही बातें हो रही थी। निर्मला, आज सारा खाना मेरे बहू और बेटे की पसंद का ही बनना चाहिए, कौशल्या जी ने ऑर्डर देते हुए कहा। वहीं निर्मला जी मुस्कुराते हुए बोली, बड़ी मैडम आप कितनी बार यह बात कहेंगे, सुबह से करीब अपने दस बार यही बात कही है और मैंने हर बार कहा है कि बन रहा है। आजीविका ने आज ऑफिस से छुट्टी ले ली थी और जीवन भी अर्नव को लेने के लिए एयरपोर्ट जाने वाला था। हालांकि अभी तक आजीविका उठी नहीं थी, वो तो अपने रूम में आराम से सो रही थी। वही जीवन सीढ़ियों से उतरते हुए अपने शर्ट के बटन बंद करते हुए कहता है, काकी आपको तो मोम का नेचर पता है, अब जब तक अर्नव और भाभी घर पर नहीं आ जाएंगे, मॉम उनको अपने हाथों से खाना नहीं खिला देगी, तब तक आपको यूं ही परेशान करने वाली है। क्यों सही कहा ना मैंने डैड? पंकज जी काउच पर बैठे हुए थे। उन्होंने अपनी आंखों से चश्मा निकाल और उसको साफ करते हुए बोले, हाँ मैं भी सुबह से यही देख रहा हूँ, देख रहा हूँ, आखिर कब तक निर्मला को परेशान करने का इरादा है इनका। देखिए जी आप ही गलत कह रहे हैं, मैं किसी को भी परेशान नहीं कर रही हूँ, कौशल्या जी मुंह बनाते हुए बोली। जीवन पंकज जी के पास आकर काउच के सहारे खड़ा होकर बोला, हाँ डैड, मॉम बिल्कुल परेशान नहीं कर रही है, इन्होंने कल से मुझे 200 बार बिल्कुल नहीं कहा है कि अर्नव को एयरपोर्ट पर पिक करने जाना है।
पंकज जी और निर्मला जी जीवन की बातें सुनकर हंसने लगते हैं। वही कौशल्या जी उन तीनों को घूर घूर कर देखने लगती है और फिर अपने पैर पटकते हुए बोली, आप तीनों मेरा मजाक बनाया, मैं खुद ही अपने बेटे और बहू के लिए खाना बनवा लूँगी। हूँ। वही निर्मला जी कौशल्या जी के पीछे पीछे किचन की तरफ चली जाती है। पंकज जी ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, और हमारी लाडली बेटी अभी तक सो रही है, उठी नहीं। मैं तो उसे उठाने गया था डैड, पर वो दो मिनट दो मिनट करके वापस सो जाती है। तुमने उसे कहा नहीं कि आज अर्नव और आन्या बेटा को लेने के लिए जाना है? कल शाम से ही उसने पूरे घर को अपने सिर पर उठाया हुआ था। डैड, आपको पता है वो जब सोती है तो फिर उठने का नाम नहीं लेती, पता नहीं इतने दिन तक ऑफिस जाने के लिए सुबह कैसे उठ रही थी। हाँ हाँ, जाओ जाकर एक बार उठा दो, अगर तुम उसके बगैर चले गए तो तुम्हारा जीना मुश्किल कर देगी, दिन भर तुम्हें चैन से रहना नहीं देगी, इसलिए यही अच्छा है कि उसे लेकर जाना। जीवन अपने थाइज पर अपने हाथ रखते हुए बोला, ओके डैड। पंकज जी उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा देते हैं। वही जीवन दौड़ते हुए ऊपर आजीविका के रूम की तरफ चला जाता है। वो झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर आता है, लेकिन अंदर का नज़ारा देखकर उसने अपना सिर्फ पीट लिया। दरअसल आजीविका जमीन पर गिरी हुई थी, मतलब फ्लोर पर गिरी हुई थी और बेड पर सोते सोते कब नीचे आ गई उसे भी पता नहीं था। कंबल को उसने अपने चारों तरफ लपेटा हुआ था। वही आजीविका अपने हाथ फैलाकर ब्लैंकेट को अपने सीने से नीचे तक लपेटकर फ्लोर पर सो रही थी। अब तक आपने पढ़ा मुंबई महाराष्ट्र। जीवन की कार कैसे के बाहर आकर रुकती है। जीवन कार से बाहर निकलते हुए कैफे की तरफ देखा है और बिना कुछ कहे अंदर की तरफ चला जाता है। उसके चेहरे पर असमंजस वाले भाव थे, शायद उसे किसी ने यहाँ पर बुलाया था। जीवन आकर एक टेबल पर बैठ गया। उसने मैनन डोर की तरफ देखना शुरू कर दिया। कुछ ही देर में वहां पर उसे राघव आता हुआ दिखाई देता है। राघव के आने पर जीवन अपनी जहर से उठता है और उसे हैक करते हुए फिर वापस चेयर पर आकर बैठ जाता है। दोनों आमने सामने बैठे हुए थे। राघव अपने गूगल सुधार कर वही टेबल पर रखते हुए अपना एक हाथ चेयर पर रख लेता है और फिर दूसरे हाथ को टेबल पर रखकर अपनी उंगलियों को चलने लगता है। उसने अभी तक कुछ कहा नहीं था, बस चुपचाप टेबल को घूर रहा था। उसे इतना खामोश देखकर जीवन परेशान हो गया। वो काफ़ी बेचैन हो रहा था क्योंकि राघव ने काफ़ी जल्दबाजी में उसे वहां पर बुलाया था। बात क्या थी उसे नहीं पता था।
क्या हुआ है राघव, तुम काफ़ी परेशान लग रहे हो, कोई ऐसी बात है जो तुम बताना चाहते हो लेकिन नहीं बता पा रहे हो, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है? जीवन इतना कहते हुए राघव के चेहरे को सवालिया नज़रों से देखने लगता है। वही राघव काफ़ी देर तक खामोश रहा, फिर अचानक उसने जीवन की तरफ देखा और उसके मुंह से कुछ ऐसा निकला जिसे सुनकर जीवन बिल्कुल दंग रह जाता है और अपनी चेयर से अचानक खड़ा होते हुए हैरानी से बोला, क्या कह रहे हो तुम राघव? अब आगे आन्या ने अर्नव की तरफ कुछ कपड़े बढ़ाते हुए कहा, आपको आज यही पहनना है। पर मैं ये कैसे पहन सकता हूँ, ये तो सिर्फ नीचे का है, ऊपर तो कुछ है ही नहीं। तभी आन्या उसका चेहरा देखकर मोबाइल उठाकर उसके पास आती है और एक पोस्ट निकालकर उसके चेहरे के सामने करते हुए बोली, ये देखो, इसने भी तो कुछ नहीं पहना है, सिर्फ नीचे का ही पहना है, आपको बड़ी शर्म आ रही है डेविल। अर्नव ने उसकी आंखों के ऊपर अपना हाथ रख दिया और बोला, तुम कब से नंगे लड़के देखने लग गई? अर्नव आन्या को गुस्से से देख रहा था। उसे आन्या का इस तरह लड़के ताड़ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसने कहा, मैं तुम्हारा मोबाइल छीन लूंगा अगर तुमने दोबारा ऐसे लड़कों को देखा तो, और लाओ इधर मोबाइल दो, पता नहीं किस किस को फॉलो कर लेती हो। आन्या उसका हाथ अपनी आंखों से हटाते हुए बोली, मैं तो बस आपको दिखा रही थी, आप तो बात बात पर ज़रा जेलेस हो जाते हो। जेलेस होने वाली बात है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ऐसे लड़कों को देखने की? अगर तुमने दोबारा ये सब देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अर्नव उसके मोबाइल को छीन कर उसके फॉलोअर की लिस्ट चेक करने लगता है। उसके बाद उसने सभी लड़कों को अनफॉलो कर दिया जिसे भी आन्या फॉलो करके बैठी थी। आन्या उसके पास आए और उसके माथे पर किस करते हुए बोली, आप बिना वजह इतने पेजेसिव हो रहे हो डेविल, मेरे लिए तो आप ही सबसे हॉट और सेक्सी लड़के हो। अच्छा ऐसा है, मैं तुम्हारे लिए अगर सच में इतना होता हूँ तो फिर तुम दूसरे लड़कों को ताड़ना बंद करो, अर्नव ने गुस्सा करते हुए कहा। आन्या को तो बड़ा मजा आ रहा था क्योंकि अर्नव के चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था कि वो कितना जल रहा है। आन्या का किसी और लड़के को देखना उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था। आन्या उसका हाथ पकड़कर उसे वॉशरूम के पास लाकर बोली, चलिए जल्दी से रेडी हो जाते हैं, फिर फोटोशूट भी करवाना है। अर्नव उसकी तरफ देखते हुए कहता है, नहीं रेडी हो रहा, मुझे नहीं पहनना ये सब। आन्या को उसकी बात सुनकर हंसी आती है क्योंकि अर्नव कुछ दिनों पहले तो ये कह रहा था कि आन्या को उसके सामने किसी भी बात को लेकर शर्माने की ज़रूरत नहीं है और वो अर्नव से अपनी सारी ख्वाहिश से शेयर कर सकती है, लेकिन अभी उसने आन्या से भी ज़्यादा नखरे लगना शुरू कर दिया।
लेकिन आन्या के पास तो अर्नव को मनाने का सुपरहिट प्लान था। उसने कहा, अगर आप नहीं पहनेंगी तो मैं फिर दोबारा इंस्टाग्राम पर पोस्ट देखकर लड़कों को ताड़ूंगी और फिर आप मुझे रोक भी नहीं सकते। अर्नव की बात सुनकर उसे गुस्से से भरी निगाहों से देखने लगा। आनिया अपने हाथ आपस में बांधकर मुस्कुराते हुए बोली, ऐसे देखने से कुछ भी नहीं होगा, अगर आपने बात नहीं मानी तो मैं यही करूंगी। अर्नव आन्या की बात सुनकर गुस्से से उसकी तरफ अपने कदम बढ़ाता है। आन्या उसका गुस्सा देखकर एक पल के लिए डर जाती है, लेकिन अर्नव ने अपने कदम साइड में बढ़ा दिए और वो वहां से बेड पर रखे हुए कपड़े जो केवल नीचे का व्यय था वो उठाकर आन्या के पास आता है। फिर आन्या को अपनी बाहों में उठाकर उसे अंदर ले जाता है। दूसरी तरफ मुंबई इंडिया कैफे में बैठे राघव और जीवन आपस में बात कर रहे थे। तभी राघव ने कुछ ऐसा कहा जिसे सुनकर जीवन हैरान हो गया। शेर से खड़े होकर उसने राघव की तरफ देखते हुए कहा, क्या तुम सच कह रहे हो, पर यह कब हुआ? राघव ने चारों तरफ देखा, सभी कस्टमर जो वहां पर बैठे थे इन दोनों को भी देखने लगते हैं। जीवन चुपचाप वापस अपनी चेयर पर आकर बैठ गया। तभी राघव बोला, मैं पहले अपने लेवल पर पता लगाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तीन दिन से कुछ भी पता नहीं चल पाया है। डेविड की लाश जो कि पोस्टमार्टम के लिए भेजी गई थी गायब थी, लेकिन तुम्हें तो कहा था कि तुमने उसका अंतिम संस्कार कर दिया था। मैं तुम्हें बताना नहीं चाहता था, ये काफ़ी दिनों पहले हुआ है और मैं चाहता था कि पहले मैं लाश ढूंढ लूं। राघव, तुम पागल हो, इतने दिन हो गए और तुम मुझे ये बात आप बता रहे हो। बट जीवन, यह कोई छोटी बात नहीं है क्योंकि डेविड कोई आम इंसान नहीं है, वो एक माफिया है। राघव ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा। वही तो बात है ना, अगर उसकी लाश को किसी ने चुराया है तो ये बहुत बड़ी बात है। और तुम कह भी रहे थे कि डेविड का कोई साथी, शायद उसकी भाई या फिर उसकी बहन, लेकिन डेविड के परिवार में तो सिर्फ उसका एक ही भाई था जिसे अर्नव ने अपने हाथों से मार दिया था, तो फिर डेविड की लाश को कौन लेकर गया? जीवन परेशान और असमंजस भाव से राघव की तरफ देखने लगता है। राघव को भी कुछ भी पता नहीं था। उसने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ इस मामले में इंफॉर्मेशन जुटाने की। राघव, जितनी जल्दी हो सकता है पता लगाओ और मैं भी अपने आदमियों को काम पर लगाता हूँ। मैं नहीं चाहता कि हम दोबारा किसी भी गलती को दोहराएं क्योंकि पिछली बार भी हमने बहुत बड़ी गलती की थी और जिसकी सज़ा हमें भुगतनी पड़ी थी।
हाँ तुम सही कह रहे हो। ठीक है, जीवन अपनी दो उंगलियों को अपने होठों पर रखते हुए राघव की तरफ देखते हुए कहता है। जीवन को इस बात की फ्रिक सता रही थी कि कहीं डेविड का साथी अर्नव और आन्या पर हमला ना कर दें, क्योंकि ये कोई छोटी बात नहीं थी। वो दोनों अकेले हनीमून पर थे, जहां पर उसके लिए कोई भी बॉडीगार्ड नहीं था, मगर अब जीवन को यही लग रहा था कि उसे अपने आदमियों को अर्नव और आन्या की हिफाजत के लिए मालदीव्स भेजना होगा। रात का समय, Singhania group of companies. Jeevan अपने रूम में किसी से बात कर रहा था कि तभी अचानक आजीविका केबिन का दरवाज़ा खोलकर अंदर आती है। जीवन में तुरंत अपने कान से मोबाइल को हटाया और दरवाजे की तरफ देखने लगता है। आजीविका ये देख लेती है, उसने जीवन को असमंजस से देखना शुरू कर दिया। कोई इम्पोर्टेंट कॉल थी क्या? मैं गलत टाइम पर तो नहीं आ गई? आजीविका उसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहती है। जीवन अपनी गर्दन हिलाते हुए कहता है, नहीं कोई इम्पोर्टेंट बात नहीं थी। आजीविका ने कुछ नहीं कहा, बस उसके चेहरे को देखते हुए अपनी गर्दन हिला देती है। तभी जीवन उससे कहता है, तुम यहाँ पर क्यों आई हो वैसे? आजीविका घड़ी की तरफ इशारा करते हुए बोली, टाइम देख रहे हो तुम, दस बजे बज रहे हैं, मॉम का कॉल भी आया था, घर नहीं जाना क्या? जीवन उसके चेहरे की तरफ देखते हुए बोला, दस बजे बज गए, ठीक है मैं ड्राइवर को कह देता हूँ तुम घर चली जाओ, मुझे फ़िलहाल ऑफिस का कुछ काम करना है। जीवन लैपटॉप की तरफ देखने लगा तो आजीविका उसके पास आती है और उसने अपने हाथों को आपस में बांधते हुए उसे भूला शुरू कर दिया। जीवन ने अपनी नज़रें उठाकर उसकी तरफ देखा और बोला, क्या हुआ, मुझे ऐसे क्यों देख रही हो? सब एम्प्लॉय जा चुके हैं, मैं भी चली जाऊंगी, उसके बाद फिर तुम यहाँ पर अकेले क्या करोगे और जो भी काम करना है घर चलकर कर लेना, ऐसे मुझे पता है कि ज़्यादा कोई काम बचा नहीं है। जीवन उसके चेहरे की तरफ देखने लगता है, वही आजीविकाओं से घूर घूर कर देख रही थी। अगर कोई ज़रूरी बात है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हें परेशान नहीं करूंगी, लेकिन काम करने का बहाना बनाकर ऑफिस में ठहरने की ज़रूरत नहीं है। जीवन उसकी तरफ देखकर मुस्कुराते हुए कहता है, तुम वैसे भी मुझे एक पल के लिए भी अकेला छोड़ने वाली नहीं हो। आजीविका ने उसके गाल खींचते हुए कहा, चलो उठो, बहुत भूख लगी है, मोम ने कहा है कि आज तुम्हारा फेवरेट खाना बना है। जीवन बोला, वाओ इडली डोसा। आजीविका मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखती है और फिर उसका हाथ पकड़कर उसे खड़ा करती है।
उसे खींचकर ले जाने लगी। तभी जीवन उसे रोकते हुए बोला, अरे मेरा ब्लेजर से लेने दो। आजीविका जीवन को रोकते हुए खुद ब्लेजर उठाती है, फिर उसके पीछे जाकर उसे पहनाती है। आजीविका ने उसे पीछे से हग कर लिया और अपने हाथ उसके सीने पर लाते हुए बोली, कुछ भी कहो, तुम हो तो बड़े हैंडसम, थू थू नडा ना लगे मेरे प्यार को। जीवन मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा है और फिर उसकी उंगलियों में अपनी उंगलियां फंसाते हुए उसकी हथेली को कसकर अपनी हथेली से चिपक लेता है। दोनों वहां से बाहर की तरफ निकल पड़ते हैं। आन्या और अर्नव ने अपना हनीमून बहुत अच्छे से एंजॉय किया। उसके बाद आज उन दोनों के वापस इंडिया आने का टाइम था। सिंघानिया हाउस में सुबह से यही बातें हो रही थी। निर्मला, आज सारा खाना मेरे बहू और बेटे की पसंद का ही बनना चाहिए, कौशल्या जी ने ऑर्डर देते हुए कहा। वहीं निर्मला जी मुस्कुराते हुए बोली, बड़ी मैडम आप कितनी बार यह बात कहेंगे, सुबह से करीब अपने दस बार यही बात कही है और मैंने हर बार कहा है कि बन रहा है। आजीविका ने आज ऑफिस से छुट्टी ले ली थी और जीवन भी अर्नव को लेने के लिए एयरपोर्ट जाने वाला था। हालांकि अभी तक आजीविका उठी नहीं थी, वो तो अपने रूम में आराम से सो रही थी। वही जीवन सीढ़ियों से उतरते हुए अपने शर्ट के बटन बंद करते हुए कहता है, काकी आपको तो मोम का नेचर पता है, अब जब तक अर्नव और भाभी घर पर नहीं आ जाएंगे, मॉम उनको अपने हाथों से खाना नहीं खिला देगी, तब तक आपको यूं ही परेशान करने वाली है। क्यों सही कहा ना मैंने डैड? पंकज जी काउच पर बैठे हुए थे। उन्होंने अपनी आंखों से चश्मा निकाल और उसको साफ करते हुए बोले, हाँ मैं भी सुबह से यही देख रहा हूँ, देख रहा हूँ, आखिर कब तक निर्मला को परेशान करने का इरादा है इनका। देखिए जी आप ही गलत कह रहे हैं, मैं किसी को भी परेशान नहीं कर रही हूँ, कौशल्या जी मुंह बनाते हुए बोली। जीवन पंकज जी के पास आकर काउच के सहारे खड़ा होकर बोला, हाँ डैड, मॉम बिल्कुल परेशान नहीं कर रही है, इन्होंने कल से मुझे 200 बार बिल्कुल नहीं कहा है कि अर्नव को एयरपोर्ट पर पिक करने जाना है। पंकज जी और निर्मला जी जीवन की बातें सुनकर हंसने लगते हैं। वही कौशल्या जी उन तीनों को घूर घूर कर देखने लगती है और फिर अपने पैर पटकते हुए बोली, आप तीनों मेरा मजाक बनाया, मैं खुद ही अपने बेटे और बहू के लिए खाना बनवा लूंगी। खून। वहीं निर्मला जी कौशल्या जी के पीछे पीछे किचन की तरफ चली जाती है। पंकज जी ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, और हमारी लाडली बेटी अभी तक सो रही है, उठी नहीं। मैं तो उसे उठाने गया था डैड, पर वो दो मिनट दो मिनट करके वापस सो जाती है।
तुमने उसे कहा नहीं कि आज अर्नव और आन्या बेटा को लेने के लिए जाना है, कल शाम से ही उसने पूरे घर को अपने सिर पर उठाया हुआ था। डैड, आपको पता है वो जब सोती है तो फिर उठने का नाम नहीं लेती, पता नहीं इतने दिन तक ऑफिस जाने के लिए सुबह कैसे उठ रही थी। हाँ हाँ, जाओ जाकर एक बार उठा दो, अगर तुम उसके बगैर चले गए तो तुम्हारा जीना मुश्किल कर देगी, दिन भर तुम्हें चैन से रहना नहीं देगी, इसलिए यही अच्छा है कि उसे लेकर जाना। जीवन अपने थाइज पर अपने हाथ रखते हुए बोला, ओके डैड। पंकज जी उसकी तरफ देखकर मुस्कुरा देते हैं। वही जीवन दौड़ते हुए ऊपर आजीविका के रूम की तरफ चला जाता है। वो झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर आता है, लेकिन अंदर का नज़ारा देखकर उसने अपना सिर्फ पीट लिया। दरअसल आजीविका जमीन पर गिरी हुई थी, मतलब फ्लोर पर गिरी हुई थी और बेड पर सोते सोते कब नीचे आ गई उसे भी पता नहीं था। कंबल को उसने अपने चारों तरफ लपेटा हुआ था। ये लड़की शादी के बाद मुझे तो रात भर सोने नहीं देगी, बार बार अगर नीचे गिरी और वापस मुझे ऐसे उठाकर सुलाना पड़ा तो मैं पागल हो जाऊंगा, कहीं रात को इसे बेड पर बांध कर सोने की नौबत न आ जाए, जीवन अपने आप से कह रहा था। वही आजीविका अपने हाथ फैलाकर ब्लैंकेट को अपने सीने से नीचे तक लपेटकर फ्लोर पर सो रही थी। अब आगे, तुम्हारी याद में जीना अच्छा लगता है, तुम पर मरना अच्छा लगता है, तू है तो मैं हूँ, मुझे तेरा होकर रहना अच्छा लगता है। मेरी दुनिया तो सिर्फ तू है, तुझे अपना बनाकर रखना अच्छा लगता है। जीवन तो एक पल के लिए उसको देखता ही रहता है, क्योंकि वो बेड से फ्लोर पर ऐसे सो रही थी। जीवन आजीविका को इस तरह सोता हुआ देखकर उसके पास आता है और उसके कंधे पर हाथ रखते हुए उसे हिलाकर कहता है, अज्जू उठो, हमें एयरपोर्ट जाना है। वहीं आजीविका जो नींद में थी उसने नींद में ब्लैंकेट को अपने शरीर से चिपकाते हुए मुस्कुराते हुए कहा, नहीं मुझे एयरपोर्ट नहीं जाना है, मुझे तो मंडप जाना है। जीवन उसकी बात सुनकर मुस्कुराते हुए उसे कहता है, मंडप भी चली जाना, लेकिन पहले एयरपोर्ट जाना है, अर्नव और भाभी को लेने जाना है ना, क्या तुम भूल गई हो? आजीविका ने दूसरी तरफ करवट बदल ली और बोली, उन दोनों की तो शादी हो चुकी है, पहले मुझे तुमसे शादी करने दो, उसके बाद में चली जाऊंगी। आजीविका ये सब नींद में कह रही थी। वही जीवन उसकी बात सुनकर अपना माथा पीट लेता है और उसके पास आकर बैठ जाता है। जीवन ने फ्लोर पर अपना लेफ्ट हाथ रखा और अपने राइट हैंड से उसे हिलाते हुए बोला, उठ जाओ यार, लेट हो जाएंगे, अर्नव फिर कॉल करने लगेगा, उसने कहा था कि टाइम से आ जाना।
नहीं, मैं नहीं जा रही हूँ, मुझे मंडप जाने दो, मुझे मंडप जाना है, मंडप जाना है, मंडप जाना है। आजीविका ने गुस्से से अपने पैर पटकते हुए कहा। तभी जीवन यहाँ वहाँ देखा है, तब उसकी नज़र टेबल पर रखे हुए पानी के जग पर जाती है। उसने जब उठाया और उठकर खड़ा हो गया, कुछ दूरी पर खड़ा हुआ था कि उसके कपड़े गीले ना हो जाए और देखते ही देखते उसने पूरा अपनी आजीविका के मुंह पर डाल दिया। आजीविका तुरंत उठकर बैठ गई और चिल्लाते हुए यहाँ वहाँ देखने लगी। कौन है, कौन है बेवकूफ़? आजीविका ने जब अपने सामने खड़े जीवन को देखा तो उसका चेहरा गुस्से से लाल पीला हो गया। उसने आजीविका पर वही रखा हुआ वास फेंका, लेकिन इस बार वास साइड से होकर चला गया। जीवन बेड पर जग फेंकते हुए आजीविका से कहता है, मैंने तुम्हें उठाया था लेकिन तुम उठ नहीं रही थी, इसलिए मुझे ये करना पड़ा, I am sorry. Aajeevika blanket को एक तरफ फेंकते हुए तुरंत फ्लो से उठकर खड़ी हो गई और जीवन को देखते हुए बोली। उसका चेहरा गुस्से से लाल पीला था। आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे ऊपर पानी डालने की? सुबह सुबह तुमने मुझे जिला कर दिया, अगर मुझे जुकाम हुआ तो मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं हूँ, तुम बचोगे नहीं मेरे हाथ से। हे भगवान, सुबह सुबह चुड़ैल मेरे पीछे पड़ने वाली है, भागो यहाँ से। जीवन इतना कहकर बाहर की तरफ भाग जाता है। आजीविका उसके मुंह से अपने लिए चुड़ैल शब्द सुनकर गुस्से से पागल हो जाती है। उसने बौखलाते हुए कहा, तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुमने मुझे चुड़ैल कहा, तुम्हें मैंने आज भूत प्रेत में नहीं बदल दिया तो मेरा नाम भी आजीविका नहीं। आजीविका गुस्से से उसके पीछे पीछे भागने लगी। भागते भागते जीवन नीचे डाइनिंग टेबल पर आ गया और पंकज जी के पीछे जाकर छुप जाता है। वहीं पंकज जी जीवन को इतना डरा हुआ देखकर कहते हैं, क्या हुआ, तुमने क्या कर दिया? अब बेटा इस तरह सुबह सुबह क्यों भाग रहे हो और ऊपर आजीविका के रूम में क्या करके आए हो? जीवन सीढ़ियों से उतरती हुई आजीविका को देखकर कहता है, आपने ही तो कहा था कि इसे उठाकर आओ, मैंने सिर्फ पानी डाला था और अब यह मेरे पीछे पड़ गई है। आजीविका तेजी से तेज कदमों से चलते हुए उन दोनों के पास आती है। जीवन जो कि पंकज जी के पीछे छुपकर खड़ा हुआ था। पंकज जी जीवन से कहते हैं, तुम्हें सुबह सुबह इसके ऊपर पानी नहीं डालना चाहिए था, गलती की है तो माफ़ी मांगो और बात को रफा दफा करो। नहीं, आजीविका जो अपने हाथ में पानी का गिलास पकड़कर उसको देख रही थी, हालांकि पानी का गिलास ऊपर तक भरा हुआ था और आजीविका यह अपनी जीवन के ऊपर फेंकना चाहती थी, लेकिन जीवन ऐसा नहीं चाहता था क्योंकि अभी अभी नहाकर आया था और पूरी तरीके से तैयार था। अगर आजीविका ने उसे गीला कर दिया तो फिर उसे दोबारा रेडी होने जाना पड़ेगा।
नहीं, मैं अब इसे माफ़ नहीं करने वाली हूँ डैड, इसने बहुत गलत किया है, मैं इतना अच्छा सपना देख रही थी और उसने मेरे ऊपर पानी डाल दिया, आप मेरी हालत देखिए। पंकज जी ने आजीविका को देखा तो उसके पूरे बाल गीले थे, चेहरे से गीले बाल चिपके हुए थे और उसके पूरे कपड़े गीले थे। ये देखकर पंकज जी ने जीवन की तरफ देखा और जीवन आजीविका को देखते हुए कहता है, हाँ तो मैं तुम्हें उठा रहा था लेकिन तुम उठने का नाम नहीं ले रही थी, तो मैं तो मंडप जाना था, पता है डैड सपनों में कह रही है कि मुझे मंडप जाना है, मंडप जाना है, मैंने कहा एयरपोर्ट चलना है, रहती है बाद में जाएंगे। पंकज जी तो परेशान, उनको डर लग रहा था कहीं आजीविका अपने हाथ में पड़ा हुआ पानी का गिलास उनके ऊपर ना फेंक दे। सुबह सुबह बूढ़े आदमी के ऊपर पानी का गिलास फेंकने का मतलब था उन्हें बीमार करना। आजीविका जीवन को आंखें दिखाते हुए बोली, चुपचाप मेरे सामने आओ तो मैं अभी बताती हूँ तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे परेशान करने की। जीवन रिक्वेस्ट करते हुए पंकज जी से कहता है, डैड प्लीज़ मुझे इस चुड़ैल, मेरा मतलब आजीविका से बचा लीजिए। आजीविका गुस्से से अपनी आंखें छोटी छोटी करते हुए उसे घूरने लगती है और जीवन की तरफ अपनी उंगली से इशारा करते हुए पंकज जी से बोली, देख रहे हैं ना आप डैड, यह मेरा मजाक बना रहा है और मुझे चुड़ैल का रहा है, अभी उसने मुझे अंदर भी चुड़ैल कहा। पंकज जी चेयर से खड़े होकर उन दोनों की तरफ हाथ जोड़ते हुए बोले, तुम दोनों मुझे पागल कर दोगे, दोनों बच्चों की तरह झगड़ते हो और कहते हो कि एक दूसरी शादी करनी है, ऐसे करोगे शादी? डैड, शादी का तो पता नहीं लेकिन अभी मैं इसे छोड़ने वाली नहीं हूँ, इसकी हिम्मत कैसे हुई मुझे चुड़ैल बोलने की और मेरे ऊपर पानी डालने की। कहते हुए आजीविका ने गुस्से से अपने हाथ में पकड़ा हुआ पानी का गिलास जीवन की तरफ फेंका, लेकिन जीवन एक तरफ हट जाता है और पानी नीचे फ्लोर पर गिर गया। आजीविका ये देखकर और भी गुस्से से पागल हो गई। उसने वही रखा हुआ पानी का जब उठाया और जीवन की तरफ अपने कदम बढ़ा दिया। पंकज जी तो पहले ही दूर हटकर खड़े हो गए। कौशल्या जी जो कि किचन से ये सब आवाज़ें सुन रही थी तुरंत किचन से बाहर आती है। वही आजीविका ने अपने हाथ में पड़ा हुआ पानी का सारा जग जीवन के ऊपर देखने की कोशिश की, लेकिन बीच में कौशल्या जी आ गई और सारा पानी कौशल्या जी के ऊपर गिर गया। कौशल्या जी का मुंह पानी से पूरा गीला हो गया था, वो बिल्कुल चौंक जाती है। वही पंकज जी और जीवन दोनों अपने मुंह पर हाथ रख लेते हैं, जबकि आजीविका की आंखें फटी की फटी रह जाती है।
कौशल्या जी जिन पर आजीविका ने पानी का पूरा जग फेंक दिया और ऊपर से लेकर नीचे तक कौशल्या जी पानी में भीग गई थी। आजीविका तो डर से उनको देख रही थी, उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है। आज तो गई बेटा तू, मॉम पर पानी फेंक दिया, आजीविका मन ही मन अपने आप से बोली। वही कौशल्या जी गुस्से से आजीविका को घूरने लगती है। मॉम वो गलती से आपके ऊपर गिर गया, मैं तो इस जीवन के ऊपर फेंक रही थी क्योंकि उसने मेरे ऊपर पानी फेंका था, मैंने आपके ऊपर पानी नहीं फेंका है। अज्जू कौशल्या जी गुस्से से बोली। पूरा का पूरा घर उनकी आवाज़ से बिल्कुल कांप गया था। आजीविका ने अपनी आंखें बंद कर ली। तभी कौशल्या जी उसे गुस्से से घूरते हुए कहती है, चुपचाप अपने रूम में जाओ और जाकर रेडी हो जाओ। अगर तुम दस मिनट में रेडी होकर नहीं नीचे नहीं आई तो मैं तुम्हारी इन सभी शैतानियों पर परमानेंट बैन लगा दूंगी। कौशल्या जी की बात सुनकर आजीविका हवा में उड़ते हुए तेजी से अपने रूम की तरफ भाग जाती है। वही जीवन उसके चेहरे को और उसकी हरकतें देखकर मुस्कराने लगता है। रूम में आजीविका रेडी होने के लिए जाती है, लेकिन मन ही मन जीवन को गालियां भी निकल रही थी क्योंकि आज सुबह सुबह उसे जीवन की वजह से डांट पड़ गई थी। आजीविका नोटिस कर रही थी कि जब कौशल्या जी उसे डांट रही थी तब जीवन हंस रहा था। उसे हंसता हुआ देखकर आजीविका बेहद गुस्सा हो जाती है। कितना गंदा है ये, सुबह सुबह मेरे ऊपर पानी डाल दिया और फिर मुझे इसकी वजह से डांट भी पड़ी। मैं छोड़ूंगी नहीं इस जीवन के बच्चे को, जान से मार दूंगी। जान मुझे जान से मारकर तुम जिंदा रह लोगी, तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है क्या? जीवन की आवाज़ जब आजीविका के कानों में आती है तो आजीविका ने पलट कर देखा। आ तो तुम्हारे दिल को सुकून मिल गया होगा मुझे मॉम से डांट खिलाकर। क्यों आए हो यहाँ पर, वापस जाओ, चले जाओ यहाँ से। मैं नहीं जाने वाला तुम्हें छोड़कर, और वैसे भी तुम्हें मेरे साथ मंडप तक जाना है, जीवन उसे शरारती अंदाज में कहता है। अब तो तुम्हारे साथ मुझे कहीं नहीं जाना, मंडप तो छोड़ो, तुम्हारे साथ में मार्केट भी नहीं जा सकती, कोई चांस ही नहीं है। अरे यार इतना गुस्सा क्यों कर रही हो, मैंने तो तुम्हें जगाने के लिए पानी डाला था बट तुम तो भड़क गई। जनाब, जागने के और भी बहुत तरीके होते हैं, लेकिन तुम तो छोड़ो यार, तुमसे बात करना ही बेकार है।
मैं अब तुम्हारे साथ मंडप तो दूर की बात है, मार्केट भी नहीं जाऊंगी। आजीविका उसे गुस्से से देखते हुए कहती है और वहां से जाने लगती है। तभी जीवन ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसकी कलाई पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लिया। जीवन उसके चेहरे को देखने लगता है, गुस्से से लाल चेहरा, लेकिन उसके गुस्से में भी अदा थी। आजीविका ने अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया और अपने आप को उसके पकड़ से छुड़ाने की कोशिश करने लगती है। आजीविका ने उसे अपने आप से दूर करने की कोशिश करते हुए कहा, दूर हटो मुझे और मुझे जाने दो, वरना मॉम से दोबारा डांट पड़ेगी, मुझे नहाना है। अच्छा, अकेले अकेले नहाना चाहती हो? जीवन उसे अपने आगोश में करते हुए बोला। वही आजीविका गुस्से से उसके चेहरे को देखते हुए कहती है, तुमसे मतलब मुझे मतलब नहीं होगा तो किससे होगा मेरी जान। इतना कहते हुए जीवन ने आजीविका की गर्दन पर किस करना शुरू कर दिया। आजीविका उसके ऊपर से अपना गुस्सा पूरी तरीके से भूल जाती है। उसने अपनी आंखें बंद कर ली और जीवन के स्पर्श को महसूस करने लगी, लेकिन उसे दूर करने की कोशिश करते हुए कह रही थी, मुझसे दूर हो जाओ, मुझे वही करना तुमसे बात। जीवन उससे दूर हटाने का नाम नहीं ले रहा था। उसे तो आजीविका को अपनी आगोश में भरने का अलग ही मजा आ रहा था, लेकिन आजीविका अपने गुस्से को बरकरार रखती है और अपनी आंखें खोलकर अचानक से उसे अपने आप से दूर धकेलते हुए कहती है, मॉम आ गई है, दूर रहो। जीवन उसकी बात सुनकर दरवाजे की तरफ देखा है, लेकिन वहां पर कोई भी नहीं था और दरवाज़ा भी तो बंद था। जीवन कैसे भूल गया कि अभी कुछ देर पहले उसने ही दरवाज़ा बंद कर दिया था, लेकिन आजीविका ने मौके का फ़ायदा उठाया और तुरंत अपने कपड़े लेकर वॉशरूम के अंदर चली गई। जीवन जब तक उसे पकड़ पाता तब तक आजीविका अंदर चली गई थी। आजीविका दरवाजे की तरफ देखते हुए मुंह बनाते हुए कहती है, कभी कभी तो बिल्कुल रोमांटिक हो जाता है और कभी कभी इतना अनरोमांटिक कि मुझे समझ ही नहीं आता मैं इससे शादी करूं भी या नहीं। लेकिन अगले ही पल जब आजीविका ने अपने आप को आईने में देखा तो उसके चेहरे पर स्माइल आ जाती है। उसने अपने गर्दन पर अपना हाथ फेरना शुरू कर दिया जहां पर जीवन ने उसे किस किया था। कुछ ही देर में दोनों एयरपोर्ट पर थे। एयरपोर्ट पर आजीविका और जीवन अर्नव का इंतजार कर रहे थे। तुम इतने गुस्से में क्यों देख रही हो मुझे, क्या मेरा कत्ल करने का इरादा है? जीवन ने आजीविका के चेहरे की तरफ देखते हुए कहा।
हालांकि आजीविका को अंदर से गुस्सा नहीं था, वो तो ऊपर ऊपर से जीवन से झूठ मूठ का गुस्सा दिखा रही थी। चुपचाप अपना काम करो, मैं तुमसे बात नहीं कर रही हूँ तो तुम्हें भी मुझसे बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझे? आजीविका ने इतना कहा और उसके चेहरे को देखने लगती है। जीवन ने उसका हाथ पकड़ा और उसे एयरपोर्ट के अंदर ले जाते हुए बोला, कितना गुस्सा करती हो तुम, कभी कभी तो लगता है जैसे तुम्हें मुझ पर गुस्सा करने में मज़ा आता है। मैं कुछ भी यूं ही नहीं करती, तुमने मुझे गुस्सा दिलाया था अगर तुम्हें याद हो तो। हाँ सब याद है, खैर मुझे पता है तुम मुझसे गुस्सा करने का नाटक कर रही हो, इसलिए अभी बंद करो क्योंकि मैं तुम्हारे चेहरे पर झूठा गुस्सा भी नहीं देख सकता हूँ। आजीविका ने उसकी बात सुनकर उसके चेहरे की तरफ देखा, तभी जीवन सामने की तरफ उंगली पॉइंट करते हुए बोला, अर्नव और भाभी आ गए हैं। आजीविका भी सामने की तरफ देखती है तो अर्नव और आन्या सामने से मुस्कुराते हुए उन दोनों को हेलो करते हैं और उन दोनों की तरफ ही आ रहे थे। दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ था। आन्या के फेस पर एक बड़ी सी स्माइल थी, वही आजीविका जोर से चिल्लाते हुए उसकी तरफ दौड़ पड़ती है और दोनों ने दूसरे को कसकर गले लगा लिया, जैसे न जाने कितने जन्मों की बिछड़ी हुई सहेलियां एक दूसरे से मिल रही हों। तुम आ गई Anya, I miss you so much, Aajeevika ने आन्या को कसकर अपनी बाहों में भरते हुए कहा। मैंने भी, आन्या भी उससे लिपट कर बोली। वही अर्नव और जीवन एक दूसरे को हैरानी से देख रहे थे, क्योंकि वो दोनों एक दूसरे को सही से गले भी नहीं लगा पाए थे और आन्या और आजीविका एक दूसरे से फेविकॉल की तरह चिपकी हुई थी। अभी तक आपने पढ़ा। जीवन सीढ़ियों से उतरती हुई आजीविका को देखकर कहता है, आपने ही तो कहा था कि इसे उठाकर आओ, मैंने सिर्फ पानी डाला था और अब यह मेरे पीछे पड़ गई है। आजीविका तेजी से तेज कदमों से चलते हुए उन दोनों के पास आती है। जीवन जो कि पंकज जी के पीछे छुपकर खड़ा हुआ था। पंकज जी जीवन से कहते हैं, तुम्हें सुबह सुबह इसके ऊपर पानी नहीं डालना चाहिए था, गलती की है तो माफ़ी मांगो और बात को रफा दफा करो। वहीं आजीविका जो अपने हाथ में पानी का गिलास पकड़कर उसको देख रही थी, हालांकि पानी का गिलास ऊपर तक भरा हुआ था और आजीविका यह अपनी जीवन के ऊपर फेंकना चाहती थी, लेकिन जीवन ऐसा नहीं चाहता था क्योंकि अभी अभी नहाकर आया था और पूरी तरीके से तैयार था। अगर आजीविका ने उसे गीला कर दिया तो फिर उसे दोबारा रेडी होने जाना पड़ेगा।
नहीं, मैं अब इसे माफ़ नहीं करने वाली हूँ डैड, इसने बहुत गलत किया है, मैं इतना अच्छा सपना देख रही थी और उसने मेरे ऊपर पानी डाल दिया, आप मेरी हालत देखिए। पंकज जी ने आजीविका को देखा तो उसके पूरे बाल गीले थे, चेहरे से गीले बाल चिपके हुए थे और उसके पूरे कपड़े गीले थे। ये देखकर पंकज जी ने जीवन की तरफ देखा और जीवन आजीविका को देखते हुए कहता है, हाँ तो मैं तुम्हें उठा रहा था लेकिन तुम उठने का नाम नहीं ले रही थी, तो मैं तो मंडप जाना था, पता है डैड सपनों में कह रही है कि मुझे मंडप जाना है, मंडप जाना है, मैंने कहा एयरपोर्ट चलना है, रहती है बाद में जाएंगे। पंकज जी तो परेशान, उनको डर लग रहा था कहीं आजीविका अपने हाथ में पड़ा हुआ पानी का गिलास उनके ऊपर ना फेंक दे। सुबह सुबह बूढ़े आदमी के ऊपर पानी का गिलास फेंकने का मतलब था उन्हें बीमार करना। आजीविका जीवन को आंखें दिखाते हुए बोली, चुपचाप मेरे सामने आओ तो मैं अभी बताती हूँ तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे परेशान करने की। जीवन रिक्वेस्ट करते हुए पंकज जी से कहता है, डैड प्लीज़ मुझे इस चुड़ैल, मेरा मतलब आजीविका से बचा लीजिए। आजीविका गुस्से से अपनी आंखें छोटी छोटी करते हुए उसे घूरने लगती है और जीवन की तरफ अपनी उंगली से इशारा करते हुए पंकज जी से बोली, देख रहे हैं ना आप डैड, यह मेरा मजाक बना रहा है और मुझे चुड़ैल का रहा है, अभी उसने मुझे अंदर भी चुड़ैल कहा। पंकज जी चेयर से खड़े होकर उन दोनों की तरफ हाथ जोड़ते हुए बोले, तुम दोनों मुझे पागल कर दोगे, दोनों बच्चों की तरह झगड़ते हो और कहते हो कि एक दूसरी शादी करनी है, ऐसे करोगे शादी? डैड, शादी का तो पता नहीं लेकिन अभी मैं इसे छोड़ने वाली नहीं हूँ, इसकी हिम्मत कैसे हुई मुझे चुड़ैल बोलने की और मेरे ऊपर पानी डालने की। कहते हुए आजीविका ने गुस्से से अपने हाथ में पकड़ा हुआ पानी का गिलास जीवन की तरफ फेंका, लेकिन जीवन एक तरफ हट जाता है और पानी नीचे फ्लोर पर गिर गया। आजीविका ये देखकर और भी गुस्से से पागल हो गई। उसने वही रखा हुआ पानी का जब उठाया और जीवन की तरफ अपने कदम बढ़ा दिया। पंकज जी तो पहले ही दूर हटकर खड़े हो गए। कौशल्या जी जो कि किचन से ये सब आवाज़ें सुन रही थी तुरंत किचन से बाहर आती है। वो बिल्कुल चौंक जाती है। वही पंकज जी और जीवन दोनों अपने मुंह पर हाथ रख लेते हैं। कौशल्या जी जिन पर आजीविका ने पानी का पूरा जग फेंक दिया और ऊपर से लेकर नीचे तक कौशल्या जी पानी में भीग गई थी। आजीविका तो डर से उनको देख रही थी, उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है। आज तो गई बेटा तू, मॉम पर पानी फेंक दिया, आजीविका मन ही मन अपने आप से बोली। वही कौशल्या जी गुस्से से आजीविका को घूरने लगती है। मॉम वो गलती से आपके ऊपर गिर गया, मैं तो इस जीवन के ऊपर फेंक रही थी क्योंकि उसने मेरे ऊपर पानी फेंका था, मैंने आपके ऊपर पानी नहीं फेंका है।
अज्जू कौशल्या जी गुस्से से बोली। पूरा का पूरा घर उनकी आवाज़ से बिल्कुल कांप गया था। आजीविका ने अपनी आंखें बंद कर ली। तभी कौशल्या जी उसे गुस्से से घूरते हुए कहती है, चुपचाप अपने रूम में जाओ और जाकर रेडी हो जाओ। अगर तुम दस मिनट में रेडी होकर नहीं नीचे नहीं आई तो मैं तुम्हारी इन सभी शैतानियों पर परमानेंट बैन लगा दूंगी। कौशल्या जी की बात सुनकर आजीविका हवा में उड़ते हुए तेजी से अपने रूम की तरफ भाग जाती है। वहीं जीवन उसके चेहरे को और उसकी हरकतें देखकर मुस्कराने लगता है। रूम में आजीविका रेडी होने के लिए जाती है, लेकिन मन ही मन जीवन को गालियां भी निकल रही थी क्योंकि आज सुबह सुबह उसे जीवन की वजह से डांट पड़ गई थी। आजीविका नोटिस कर रही थी कि जब कौशल्या जी उसे डांट रही थी तब जीवन हंस रहा था। उसे हंसता हुआ देखकर आजीविका बेहद गुस्सा हो जाती है। कितना गंदा है ये, सुबह सुबह मेरे ऊपर पानी डाल दिया और फिर मुझे इसकी वजह से डांट भी पड़ी। मैं छोड़ूंगी नहीं इस जीवन के बच्चे को, जान से मार दूंगी। जान मुझे जान से मारकर तुम जिंदा रह लोगी, तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है क्या? जीवन की आवाज़ जब आजीविका के कानों में आती है तो आजीविका ने पलट कर देखा। आह, तो तुम्हारे दिल को सुकून मिल गया होगा मुझे मॉम से डांट खिलाकर। क्यों आए हो यहाँ पर, वापस जाओ, चले जाओ यहाँ से। मैं नहीं जाने वाला तुम्हें छोड़कर, और वैसे भी तुम्हें मेरे साथ मंडप तक जाना है, जीवन उसे शरारती अंदाज में कहता है। अब तो तुम्हारे साथ मुझे कहीं नहीं जाना, मंडप तो छोड़ो, तुम्हारे साथ में मार्केट भी नहीं जा सकती, कोई चांस ही नहीं है। अरे यार, इतना गुस्सा क्यों कर रही हो, मैंने तो तुम्हें जगाने के लिए पानी डाला था बट तुम तो भड़क गई। जनाब, जागने के और भी बहुत तरीके होते हैं, लेकिन तुम तो छोड़ो यार, तुमसे बात करना ही बेकार है। मैं अब तुम्हारे साथ मंडप तो दूर की बात है, मार्केट भी नहीं जाऊंगी, आजीविकाओं से गुस्से से देखते हुए कहती है और वहां से जाने लगती है। तभी जीवन ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसकी कलाई पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लिया। जीवन उसके चेहरे को देखने लगता है, गुस्से से लाल चेहरा, लेकिन उसके गुस्से में भी अदा थी। आजीविका ने अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया और अपने आप को उसके पकड़ से छुड़ाने की कोशिश करने लगती है। आजीविका ने उसे अपने आप से दूर करने की कोशिश करते हुए कहा, दूर हटो मुझे और मुझे जाने दो, वरना मॉम से दोबारा डांट पड़ेगी, मुझे नहाना है। अच्छा, अकेले अकेले नहाना चाहती हो, जीवन उसे अपने आगोश में करते हुए बोला। वही आजीविका गुस्से से उसके चेहरे को देखते हुए कहती है, तुमसे मतलब मुझे मतलब नहीं होगा तो किससे होगा मेरी जान। इतना कहते हुए जीवन ने आजीविका की गर्दन पर किस करना शुरू कर दिया।
आजीविका उसके ऊपर से अपना गुस्सा पूरी तरीके से भूल जाती है। उसने अपनी आंखें बंद कर ली और जीवन के स्पर्श को महसूस करने लगी, लेकिन उसे दूर करने की कोशिश करते हुए कह रही थी, मुझसे दूर हो जाओ, मुझे वही करना तुमसे बात। जीवन उससे दूर हटाने का नाम नहीं ले रहा था। उसे तो आजीविका को अपनी आगोश में भरने का अलग ही मजा आ रहा था, लेकिन आजीविका अपने गुस्से को बरकरार रखती है और अपनी आंखें खोलकर अचानक से उसे अपने आप से दूर धकेलते हुए कहती है, मॉम आ गई है, दूर रहो। जीवन उसकी बात सुनकर दरवाजे की तरफ देखा है, लेकिन वहां पर कोई भी नहीं था और दरवाज़ा भी तो बंद था। जीवन कैसे भूल गया कि अभी कुछ देर पहले उसने ही दरवाज़ा बंद कर दिया था, लेकिन आजीविका ने मौके का फ़ायदा उठाया और तुरंत अपने कपड़े लेकर वॉशरूम के अंदर चली गई। जीवन जब तक उसे पकड़ पाता तब तक आजीविका अंदर चली गई थी। आजीविका दरवाजे की तरफ देखते हुए मुंह बनाते हुए कहती है, कभी कभी तो बिल्कुल रोमांटिक हो जाता है और कभी कभी इतना अनरोमांटिक कि मुझे समझ ही नहीं आता मैं इससे शादी करूं भी या नहीं। लेकिन अगले ही पल जब आजीविका ने अपने आप को आईने में देखा तो उसके चेहरे पर स्माइल आ जाती है। उसने अपने गर्दन पर अपना हाथ फेरना शुरू कर दिया जहां पर जीवन ने उसे किस किया था। कुछ ही देर में दोनों एयरपोर्ट पर थे। एयरपोर्ट पर आजीविका और जीवन अर्नव का इंतजार कर रहे थे। तुम इतने गुस्से में क्यों देख रही हो मुझे, क्या मेरा कत्ल करने का इरादा है? जीवन ने आजीविका के चेहरे की तरफ देखते हुए कहा। हालांकि आजीविका को अंदर से गुस्सा नहीं था, वो तो ऊपर ऊपर से जीवन से झूठ मूठ का गुस्सा दिखा रही थी। चुपचाप अपना काम करो, मैं तुमसे बात नहीं कर रही हूँ तो तुम्हें भी मुझसे बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है, समझे? आजीविका ने इतना कहा और उसके चेहरे को देखने लगती है। जीवन ने उसका हाथ पकड़ा और उसे एयरपोर्ट के अंदर ले जाते हुए बोला, कितना गुस्सा करती हो तुम, कभी कभी तो लगता है जैसे तुम्हें मुझ पर गुस्सा करने में मज़ा आता है। मैं कुछ भी यूं ही नहीं करती, तुमने मुझे गुस्सा दिलाया था अगर तुम्हें याद हो तो। हाँ सब याद है, खैर मुझे पता है तुम मुझसे गुस्सा करने का नाटक कर रही हो, इसलिए अभी बंद करो क्योंकि मैं तुम्हारे चेहरे पर झूठा गुस्सा भी नहीं देख सकता हूँ। आजीविका ने उसकी बात सुनकर उसके चेहरे की तरफ देखा, तभी जीवन सामने की तरफ उंगली पॉइंट करते हुए बोला, अर्नव और भाभी आ गए हैं। आजीविका भी सामने की तरफ देखती है तो अर्नव और आन्या सामने से मुस्कुराते हुए उन दोनों को हेलो करते हैं और उन दोनों की तरफ ही आ रहे थे।
दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ था। आन्या के फेस पर एक बड़ी सी स्माइल थी। वही आजीविका जोर से चिल्लाते हुए उसकी तरफ दौड़ पड़ती है और दोनों ने दूसरे को कसकर गले लगा लिया, जैसे न जाने कितने जन्मों की बिछड़ी हुई सहेलियां एक दूसरे से मिल रही हों। अब आगे आन्या और आजीविका एक दूसरे से कसकर गले से लगी हुई थी। उन दोनों को जीवन और अर्नव का ख्याल ही नहीं रहता। वही उन दोनों को इस तरह देखकर जीवन और अर्नव पहले एक दूसरे को देखते हैं और फिर उन दोनों को घूर घूर कर देखने लगते हैं। वही आजीविका आन्या से अलग होते हुए उसके चेहरे की तरफ देखती है और उसके दोनों हाथों को अपने हाथों में कसकर पकड़ते हुए कहती है, तुम्हें पता है मैं कितना मिस किया, घर पर कोई नहीं होता था तब मुझे तुम्हारी बहुत याद आती थी और फिर मैंने ऑफिस ज्वाइन किया, लेकिन मेरा मन करता था हर दिन तुम्हें कॉल करूं। अच्छा तो तुमने ऑफिस ज्वाइन कर लिया, लेकिन मुझे बताना चाहिए था, कॉल ना सही मैसेज कर देती और मैं कॉल करने से कब मना किया था तुमको अज्जू। नहीं ना यार, तुम हनीमून करती हो और अगर भाई को बुरा लगता तो इसलिए मैं नहीं किया, लेकिन तुम अब आ गई हूँ ना, मुझे तुमसे पंद्रह दिन में इतना कुछ हो गया है, सबके बारे में बताना है। इतना तुम एक साइड लग रही हो, उसको देखकर तो लग रहा है कि कुछ ना कुछ बड़ा ही कर दिया है तुमने, लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि तुम शांति से बैठने वालों में से नहीं हूँ, तुमने जरूर कुछ किया होगा, पर क्या किया है? दोनों आपस में बातें कर रही थी। उन दोनों का जरा भी ध्यान जीवन और अर्नव पर नहीं था। यही बात जीवन में नहीं आती। अर्नव से तो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हुआ, उसने आन्या की कलाई पकड़ ली। वही जीवन आकर आजीविका को अपनी तरफ खींच लेता है। अगर तुम दोनों को याद हो तो हम भी यहाँ पर मौजूद है, अर्नव ने आन्या और आजीविका की तरफ देखते हुए कहना शुरू कर दिया। आन्या ने भोले वन से अर्नव के चेहरे की तरफ देखा। वही आजीविका खांसने का नाटक करते हुए बोली, आन्या मुझे कुछ जलने की बदबू आ रही है, क्या तुम्हें भी आ रही है? आन्या भी अपनी गर्दन हिलाते हुए कहती है, हाँ हाँ बहुत कुछ चल रहा है, तुम्हारी तरफ से भी आ रही है। वही जीवन और अर्नव समझ जाते हैं कि दोनों उन दोनों की बात कर रहे हैं। उन दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। तभी अर्नव कहता है, तुम्हें किसने कहा था इस लड़की को यहाँ पर लाने के लिए? जीवन में मुंह बनाते हुए कहा, मैं क्या करूं, यही मेरे पीछे पड़ी थी कि मुझे भी जाना है, मुझे भी जाना है, और फिर डैड ने भी कहा तो लेकर आना पड़ा। अर्नव आजीविका को देखते हुए कह रहा था। वहीं आजीविका अनु के चेहरे की जेल से देखकर मुस्कुराते हुए कहती है, अब मैं अपने भाई को लेने के लिए आ भी नहीं सकती।
आन्या अपनी भौहें उठाकर उन दोनों के चेहरे को देखने लगती है। अगर ऐसी बात है तो फिर तो तुम्हें मुझसे बात करनी चाहिए, अपनी फ्रेंड से नहीं, अर्नव ने आजीविका को देखते हुए कहा। तभी आजीविका बोली, भाई अब मैं आपसे तो पूछ नहीं सकती कि आपका हनीमून कैसा था। आजीविका की यह बात सुनकर सभी खामोश हो जाते हैं। इससे पता चल रहा था कि आजीविका कितनी मुनहफट है, लेकिन आन्या को तो मजा आ रहा था। उसने अपने होठों पर अपना हाथ रखा हुआ था और अपनी हंसी दबा रही थी। वही जीवन ने आजीविका को पकड़ा और उसे अपने से आगे धकेलते हुए बोला, अर्नव तुम उसकी बात को सीरियस मत लो, वैसे भी तुम्हें पता है तुम्हारी बहन कितनी बड़ी मुहफ़्फ़त है। आजीविका अर्नव की तरफ देखते हुए कहती है, भाई मेरा वो मतलब नहीं था, लेकिन आपसे बात करने से अच्छा मैं अपने दोस्त से बात करूंगी तो मुझे ज़्यादा क्लेरिटी होगी। जीवन उसके मुंह पर हाथ रखते हुए बोला, अब तुम कुछ भी मत बोलो, चलो चुपचाप यहाँ से। जीवन उसे पदकर आगे की तरफ चलने लगता है और पलट कर अर्नव की तरफ देखते हुए कहता है, अर्नव भाभी को लेकर आ जाओ, कार बाहर पार्क है। अर्नव कुछ नहीं कहता, चुपचाप दोनों को देखता रहता है। वहीं उनके जाने के बाद उन्होंने कहा, बहुत बोलने लगी है अज्जू। हाँ आपको तो बुरा ही लगेगा, आखिर आप तो डेविल हो, आपके सामने तो कोई बोलेगा तो आपको तो पसंद ही नहीं आता, आन्या ने बेहद धीमी आवाज में कहा। लेकिन अर्नव ने उसकी बात सुनाई और उसकी तरफ देखने लगता है। आन्या अपनी नज़रें उठाकर उसकी तरफ देखने लगती है। आन्या ने अनजान बनते हुए कहा, क्या आप मुझे ऐसे क्यों घूर रहे हो, मैंने कुछ गलत थोड़े ही कहा है। गलत तो नहीं कहा है, लेकिन तुम अपने पति के साथ हो और तुम अपनी दोस्त के साथ बिजी हो रही हो, ये तो गलत बात है ना। आन्या अपने कंधे उठाते हुए बोली, मेरी दोस्त आपकी बहन है और अपनी बहन से कौन जेलेस होता है, सच में डेविल हैं आप, जेलेस होने की बेहद होती है, कल को तो आप हमारे बच्चों से भी कहोगे कि नहीं ये तो मेरी है, तुम यहाँ से दूर जाओ। अर्नव मुंह बनाते हुए बोला, हाँ तुम सिर्फ मेरी हो, तुम्हारे करीब कोई आएगा तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, और तुम बात कर सकती हो सभी से, लेकिन मुझे इग्नोर करके, I don't like it. Anya ने उसके गालों को पकड़ते हुए उनको खींचते हुए कहा, अले ले ले मेरा जेलेस डेविल, छेड़ो मत। अर्नव झल्ला कर बोला। वही आन्या अपना लैंग्वेज उठाते हुए बोले, अच्छा ठीक है, नहीं छेड़ रही, चलो अब घर जाना है, सब इंतजार कर रहे होंगे, माँ का तो कोई भी आया था ना।
आन्या उसका हाथ पकड़ लेती है और दोनों बाहर की तरफ निकलने लगते हैं, लेकिन अर्नव ने उसके हाथ से उसका भी सूटकेस ले लिया और खुद पकड़कर चलने लगा। आन्या को अर्नव की यह हरकत देखकर बड़ा अच्छा लगता है। उसने मुस्कुराते हुए उसे दूर से किस कर दिया। तू सांसों की तरह मेरे अंदर रहती है, तू धड़कन की तरह मेरे दिल में धड़कती है। वही बाहर जीवन आजीविका को पकड़कर लेकर आता है और उसे कर के अंदर बैठा देता है। उसने उसे जबरदस्ती करके अंदर बैठाया, जिसे देखकर आजीविका अपने हाथ पर पटकने लगती है। छोड़ो मुझे, छोड़ो, क्या कर रहे हो? जीवन ने मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखा और बोला, मैं भूल गया था कि जंगली जानवरों को इंसानों के बीच में छोड़ना नहीं चाहिए। आजीविका जीवन की बात सुनकर उसे गुस्से से देखने लगती है और बोलती है, क्या कहा तुमने मुझे? मैं जानवर हूँ, वह भी जंगली। नहीं, तुम चुड़ैल हो। जीवन में उसे जीभ दिखाते हुए कहा और उसकी तरफ वाला दरवाज़ा बंद कर देता है ताकि आजीविका बाहर नहीं निकाल पाए। देखो, मुझे यहाँ से बाहर निकालो, तुम्हारे लिए बहुत बुरा होगा। मुझे अभी आन्या के साथ बैठना है, तुम्हारे साथ तो हर दिन बैठती हूँ। जीवन उसकी तरफ देखते हुए, नहीं, तुम मेरे साथ ही बैठोगे और मैं तुम्हें भाभी के साथ नहीं बैठना दूंगा, वरना तुम भी भाभी को अपनी तरह पागल कर दोगी और मैं तो तुम्हें फिर भी झेल लेता हूँ, लेकिन अर्नव भाभी को नहीं झेल पाएगा। अगर भाभी को तुमने पागल कर दिया, मैं तुम्हारे हाथ पैर तोड़ दूंगी अगर तुमने मुझे पागल कहा तो। हाँ मेरी जान, तुम सब कुछ तोड़ सकती हो लेकिन मेरा दिल नहीं तोड़ सकती, जीवन उसे आंख मारते हुए कहता है। आजीविका तो गुस्से से अब दरवाजे को खोलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन जीवन में लॉक लगा दिया था, इसलिए दरवाज़ा खुल ही नहीं रहा था। तब तक अर्नव और आन्या भी वहां पर आ जाते हैं। जीवन कार के बाहर खड़ा होकर ही उनका वेट कर रहा था। आजीविका के चिल्लाने की आवाज़ बाहर तक तो नहीं आ रही थी, लेकिन आजीविका जो विंडो पर हाथ मारते हुए दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रही थी, तब उन दोनों को दिखाई देता है। जीवन अर्नव की तरफ देखा है और अर्नव उसे देखकर हल्की सी स्माइल दे देता है। अर्नव भी मुस्कुराते हैं, उसे थम्स अप करता है, लेकिन ये सब आन्या देख लेती है। भाभी आप पिछली सीट पर अर्नव के साथ बैठ जाइए, मैं और आजीविका आगे वाली सीट पर बैठ जाएंगे, मैं तो वैसे भी कार ड्राइव करने वाला हूँ, जीवन डिक्की में उन दोनों का सूटकेस रखते हुए कहता है।
वही आन्या समझ गई थी कि अर्नव और जीवन उन दोनों को साथ नहीं बैठने देना चाहते, इसलिए जीवन ने आजीविका को पहले ही अपने साथ बैठा लिया है और उन्होंने कार का दरवाज़ा खोल दिया और उसे अंदर बैठने के लिए बोला, लेकिन आन्या ने अपनी गर्दन हिलाते हुए कहा, नहीं मैं पीछे आपके साथ नहीं बैठने वाली हूँ डेविल, मुझे तो आजीविका के साथ बैठना है। अर्नव उसके चेहरे की तरफ देखने लगा, वही जीवन भी अनु के चेहरे की तरफ देखने लगता है। कार का पिक्चर दरवाज़ा खुलने की वजह से आजीविका खामोश होकर पीछे की तरफ देख रही थी, लेकिन जब उसने आन्या की बात सुनी तो उसके चेहरे पर एक जीत भरी मुस्कुराहट आ जाती है। वो भी बोली, मैं भी तो इस गधे को यही कह रही हूँ कि मुझे तुम्हारे साथ बैठना है, लेकिन मुझे बैठने नहीं दे रहा, देखो मुझे यहाँ पर बंद कर दिया है, भाई इसे बोलो मुझे निकल यहाँ से, कार का डोर बाहर से लॉक कर दिया, मैं खोल भी नहीं पा रही हूँ, तुम बाहर आओगी तो सबका दिमाग खराब कर देगी, इसलिए चुपचाप में बैठ रहो। अर्नव आजीविका को आंखें दिखाते हुए बोला, लेकिन आजीविका कहाँ मानने वाली थी। उसने आन्या की तरफ देखा, वो बोली, आन्या देखा तुमने, ये दोनों मिलजुल कर हम दोनों को अलग करना चाहते हैं, एक साथ बैठने भी नहीं दे रहे, कितने दिन हो गए हमने एक दूसरे से बात नहीं की, लेकिन भाई को और इस गधे जीवन को तो बिल्कुल फिक्र नहीं है, जबरदस्ती अपने साथ बैठा रहा है। आन्या भी अपने दोनों हाथ बांधकर मुंह बनाते हुए बोली, हाँ सही कहा तुमने अज्जू, मुझे भी तुम्हारे साथ बैठना है, वैसे भी डेविल के साथ तो पंद्रह दिन रही हूँ, हम दोनों दोस्त हैं, अगर हम दोनों एक दूसरे के पास बैठकर सब कुछ डिस्कस नहीं करेंगे तो फिर किसके साथ करेंगे। ये लड़की तो समझ ही नहीं सकते कि बेस्टी का प्रेम क्या होता है। अर्नव ने अपना माथा पकड़ लिया, वही जीवन कार पर अपना सिर मारने है। मुझे डर था जिस बात का वही हुआ, ये लड़की सच में अपनी बात मनवा कर रखती है। एक तो आते आते ही इसमें अर्नव का दिमाग खराब कर दिया, कुछ भी बोल देती है जो मुंह में आता है वही, और अब मुझे बदनाम कर रही है। जीवन अपने आप में बड़बड़ाकर बोलता है। आन्या ने आजीविका की साइड का डोर खोल दिया। आजीविका कार से बाहर आ गई। वो जीवन की तरह देखती है और एक टेढ़ी मुस्कान दे देती है। वही आन्या के पास आकर उसकी कलाई पकड़ते हुए कहती है, अगर ये दोनों हम दोनों को एक साथ नहीं बैठने देंगे तो फिर हम टैक्सी से ही चले जाएंगे। आन्या भी अपनी गर्दन हिलाते हुए बोली, हाँ सही कह रही हो तुम, आप दोनों हम दोनों को एक साथ बैठाते हो गई या फिर नहीं हम दोनों इस वक्त जीवन के मोबाइल की रिंगटोन उन दोनों के कानों में आती है और जीवन ने मोबाइल अपनी पॉकेट से निकाल कर देखा तो कौशल्या जी का कॉल था। शायद घर कब आओगे यही बात पूछने के लिए उन्होंने कॉल किया था। दोनों को घर से निकले हुए काफ़ी देर हो गई थी और कौशल्या जी भी तो उन सभी का घर पर बैठ कर रही थी। जीवन अर्नव आजीविका और आन्या के चेहरे की तरफ देखकर कहता है, मॉम का कॉल है। जीवन में कॉल रिसीव किया तो कौशल्या जी बोलती है, कहाँ रह गए तुम चारों, कब से वेट कर रही हूँ, घर पर आने का कोई प्लान है अभी या नहीं? कौशल्या जी भड़की हुई थी। वहीं जीवन ने कॉल स्पीकर पर डाल दिया था, सभी सुन रहे थे। जीवन आजीविका की तरफ देखते हुए कहता है, हाँ मॉम आ ही रहे थे, लेकिन आजीविका ने उसे आंखें दिखाई ताकि जीवन उसका नाम ना ले। आजीविका मन ही मन बोली, अगर इस गधे ने मेरा नाम लिया तो मैं इसे जान से मार दूंगी, बहुत हो गया इसका। वही जीवन खामोश हो गया था तो कौशल्या जी बोली, लेकिन क्या कुछ आगे भी बोलो जीवन। फ्लाइट अरे थोड़ी लेट थी मॉम, इसलिए अभी अर्नव और भाभी अभी पहुँचे हैं, हम आ ही रहे हैं, रास्ते में है। जीवन में बात बदलते हुए कहा। जीवन की बात सुनकर कौशल्या जी बोली, ठीक है जल्दी आ जाओ। तभी पीछे से पंकज जी की आवाज़ आती है, हाँ बेटा संभाल कर आना, कहीं अज्जू तुम्हारा सर ना फोड़ दे, वैसे भी सुबह से तुमसे नाराज है। कौशल्या जी बोली, आप भी चुप करिए। जीवन कुछ नहीं कहता, बस आजीविका की तरफ देखने लगता है। वही आजीविका अपने अंगूठे डाउन करते हुए जीवन को चिढ़ाने का काम कर रही थी। कौशल्या जी ने कॉल कट कर दिया तो जीवन अर्नव की तरफ देखते हुए कहता है, अर्नव से पहले दोबारा मॉम का कॉल आए, हमें घर जाना होगा कि मॉम सुबह से बहुत एक्साइटेड थी कि तुम दोनों वापस घर आ रहे हो और अब अगर लेट हुआ है तो फिर सभी को डांट पड़ेगी। अर्नव ने अपनी गर्दन हिलाई और चुपचाप जाकर पैसेंजर सीट पर बैठ जाता है। वही जीवन आजीविका के सामने से होकर जाता है तो आजीविका उसे चढ़ाते हुए अपनी जीभ दिखाती है। जीवन में कुछ नहीं कहा, बस मुंह बनाते हुए ड्राइविंग सीट पर जाकर बैठ गया। आजीविका आन्या के पास आती है। यह लेडीज गैंग जिंदाबाद दोनों एक साथ बोलती हैं। आन्या और आजीविका को देखते हुए जीवन और अर्नव झल्लाकर कहते हैं, कार में बैठो दोनों। आन्या और आजीविका ने उन दोनों की तरफ देखा और फिर तुरंत कार में बैठ गई। वही आजीविका उन दोनों से बोली, आप दोनों दरवाज़ा तो बंद कर लीजिए। अर्नव और जीवन में कोई भी जवाब नहीं दिया, बस गुस्से से दरवाज़ा बंद कर लेते हैं। कार का डोर इतनी तेजी से बंद हुआ कि आन्या और आजीविका ने अपनी आंखें कसकर बंद कर ली।
उफ, गुस्सा तो देखो दोनों का, मतलब जेलेसी की भी हद होती है, हम दोनों अब एक दूसरे से बात भी नहीं कर सकते हैं। आन्या, आजीविका आन्या के कान के पास झुकते हुए कहती है। वही आन्या मुंह बनाते हुए बोली, जमाना दुश्मन है हमारा, जलता है हम दोनों से शायद। अर्नव कार के मिरर में उसकी यह बात सुनकर उसे देखने लगता है। आन्या ने ये नोटिस कर लिया लेकिन अनजान बनते हुए दूसरी तरफ देखने लगती है। दोनों एक दूसरे से बातें करने लगती है। उन दोनों का ध्यान जरा भी अर्नव और जीवन पर नहीं था। वैसे तो दोनों को ही उन दोनों को जलाने में बहुत मजा आ रहा था। उन दोनों को पता था कि अर्नव और जीवन उन्हें ही देख रहे हैं और जीवन तो कार की स्टेयरिंग को इतना टाइट पकड़ रखा था जैसे उसे उखाड़ फेंकेगा। आन्या, तुम्हें पता है ऑफिस में मैंने बहुत काम किया, मतलब मुझसे इतना काम करवाया गया, क्या बताऊं। वही तो मैं पूछ रही हूँ, तुम ऑफिस कब गई और तुमने अचानक ऑफिस जाने के बारे में क्यों सोचा? मैंने कुछ नहीं सोचा, बस मेरा दिमाग में आया कि ऑफिस ज्वाइन कर लेती हूँ और फिर बताया तो था तुम नहीं थी तो कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। आन्या आजीविका को पकड़कर उसके गले में अपना हाथ डालते हुए बोली, अब मैं आ गई हूँ ना, अब हम दोनों घर पर रहेंगे और खूब मस्ती करेंगे। हाँ ये तो तुमने सही कहा, क्योंकि अभी न्यू एडमिशन शुरू होने में भी बहुत टाइम है। तुम्हें म्यूज़िक सीखने का बहुत शौक है ना, तो हम दोनों म्यूज़िक क्लास ज्वाइन कर लेंगे। वही अर्नव जो कि खामोशी से इतनी देर से हम दोनों की बातें सुन रहा था, उसने कहा, अज्जू तुमने कब ऑफिस ज्वाइन किया और तुमने किसी को बताया? हाँ भाई सबको पता है और जीवन को तो बहुत अच्छी तरीके से पता है, क्योंकि यही मुझे कह रहा था कि मुझे ऑफिस ज्वाइन कर लेना चाहिए। हर दिन घर पर रहकर वैसे भी मैं टाइम वेस्ट करती हूँ, इससे अच्छा मुझे कॉर्पोरेट सेक्टर की जानकारी मिल जाएगी। आजीविका ने बड़ी ही चालाकी से झूठ बोलते हुए कहा। वही जीवन जो कि कार ड्राइव कर रहा था, उसने फ्रंट मिरर में आजीविका को देखा और उसे घूरने लगा। जीवन फ्रंट मिरर में उसे देखते हुए कहता है, अर्नव ये झूठ कह रही है, मैंने तो इसे मना किया था, लेकिन इसने ही कहा कि मुझे ऑफिस ज्वाइन करना है और जिद पर अड़ गई तो मानना पड़ा, वरना तुम्हें तो पता है कि पिछली बारिश ने क्या किया था। आन्या जीवन की तरफ देखते हुए कहती है, क्या किया था ऐसा? जीवन ने अर्नव की तरफ देखा और बोला, भाभी सभी को परेशान कर दिया था, यहाँ तक कि अर्नव भी बहुत परेशान हो गया था और काफ़ी लॉस भी हो गया था।
आन्या ने जीवन की तरफ देखते हुए कहा, हाँ तो इसे क्या पता, आप लोगों को इससे कम समझना चाहिए था, आप लोगों ने बताया नहीं होगा तो कर दी होगी कुछ गड़बड़। वही आजीविका जब आन्या के मुंह से यह बात सुनती है तो उसके चेहरे पर एक जीत भरी मुस्कराहट आ जाती है, क्योंकि अभी तक किसी ने उसका साथ नहीं दिया था और सभी उसे ही गलत कहते थे जो भी वो उटपटांग कांड कर देती थी, लेकिन आन्या तो हर बार उसके सपोर्ट में ही बोलती थी। आजीविका ने आन्या के गले में अपने हाथ लपेट लिया और उसके गाल पर किस करते हुए बोली, यार एक तुम ही हो जो मुझे समझती हो, I love you. अब अर्नव तो जैसे गुस्से में लाल पीला हो गया था, उसने पलटकर आजीविका की तरफ देखा और उंगली दिखाते हुए बोला, यह क्या तरीका है, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा मैं भी बैठा हूँ यहाँ पर, दोनों दूर हटो एक दूसरे से। आन्या और आजीविका एक दूसरे के चेहरे की तरफ देखते हैं और फिर अर्नव के चेहरे की तरफ, उसके चेहरे पर पजेसिवनेस साफ दिखाई दे रही थी। मेरी दोस्त है, मैं क्यों दूर हटूं, भाभी बाद में है और आपकी पत्नी बाद, पहले मेरी दोस्त है और मैं नहीं हटती इससे दूर। अज्जू आजीविका को घूरते हुए, भाई आजीविका रिटर्न में उसके चेहरे को देखते हुए अब अर्नव चुपचाप अपना हाथ पैर पटक कर आगे की तरफ देखने लगता है। तभी जीवन ने उसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहा, मैंने तो पहले ही कहा था इन दोनों को एक साथ बैठने ही नहीं देना चाहिए। जब दो लड़कियां एक साथ बैठ जाती हैं और वो भी एक दूसरे की बेस्टी है तो फिर पूरी उनके लिए कोई भी मायने नहीं रखती। हम लड़कों को तो कोई भी नहीं पूछने वाला है, इसलिए अर्नव शांत बैठ जाओ। अर्नव कर भी क्या सकता था, उसे गुस्सा तो आ रहा था, लेकिन एक उसकी बहन थी और दूसरी उसकी पत्नी, दोनों पर ही गुस्सा नहीं निकल सकता था। Audio by Sakil Jacks zero seven. अरे पानीपुरी अज्जू, आन्या ने अचानक चिल्ला कर कहा, जिसकी वजह से तीनों की नज़र आन्या के ऊपर चली जाती है। वही आन्या को देखकर आजीविका बोला, मुझे भी पानीपुरी बहुत पसंद है। फिर जीवन के कंधे पर हाथ मारते हुए, जीवन कार रोको, हमें पानीपुरी खानी है। नहीं तुम पानीपुरी नहीं खा सकती, ये हाइजीनिक नहीं होती है। तुमसे पूछा किसी ने, आजीविका जीवन पर चिढ़कर बोली। अर्नव जी प्लीज़ कार रोको ना, आन्या ने रिक्वेस्ट भरी नज़रों से अर्नव को देखते हुए कहा। तभी अर्नव बोला, नहीं एंजल, तुम ये सब खाओगी तो बीमार पड़ जाओगी। नहीं ना, मुझे खाना है, बस खाना है, आन्या ने बच्चों की तरह मुंह बनाकर कहा।
भाई प्लीज़, आजीविका भी अर्नव से रिक्वेस्ट करते हुए बोली। अर्नव ने बारी बारी आन्या और आजीविका के चेहरे की तरफ देखा, फिर जीवन से बोला, जीवन कार रोक दो। अर्नव क्या बोल रहे हो, पानीपुरी कभी तुमने भी खाई है जो इन्हें खाने दे रहे हो? पता है कितनी बीमारियां होती है, तुम ज़्यादा डॉक्टर मत बनो, आजीविका उस पर गुस्सा होते हुए कहती है। अर्नव आन्या को देखते हुए कहता है, ये क्या तरीका है अज्जू, तुम सॉरी बोलो जीवन से, ऐसे कैसे बात करती हो तुम इससे। आजीविका ने जीवन की तरफ देखा पर कुछ बोली नहीं। अर्नव बोला, अगर सॉरी बोलोगी तो जाने दूंगा वरना नहीं जा सकती। आजीविका दो पल के लिए खामोश रही, फिर जीवन की तरफ देखते हुए बोली, ओके सॉरी जीवन। फिर अर्नव जीवन को देखकर, अब तुम इसे लेकर चलो। जीवन अर्नव के चेहरे के एक्सप्रेशन देखकर कुछ भी नहीं कहता, कार को वापस रिवर्स लेकर वहां पर चला जाता है जहां पर आन्या ने पानीपुरी वाले को देखा था। दोनों एक पल के भी कार के अंदर वही रुकती, ऐसा लग रहा था जैसे दोनों के पैरों में पंख लग गए थे। वो दोनों झट से कार से बाहर निकलती है। आन्या ने अर्नव की तरफ पलटकर देखा और उसे हाथ के इशारे से बाहर आने को कहती है, पर अर्नव उसे जाने को कह देता है। आन्या ने मुंह बना लिया और उतने में ही आजीविका उसे पानीपुरी के ठेले के पास ले आती है। जीवन जो कि अर्नव को देख रहा था वो बोला, तुम भाभी के बुलाने पर क्यों नहीं गए? मुझे ये सब पसंद नहीं, हाइजीन नहीं होता है ना। जीवन उसकी बात पर हल्का सा खांसता है और फिर दूसरी तरफ मुंह करते हुए बोला, अजीब है सच में, खुद नहीं खाना है पर भाभी को खाने के लिए बोल दिया। वही आन्या और आजीविका पानीपुरी वाले से बोली, भैया दो प्लेट पानीपुरी लगा दो। पानीपुरी वाला उन दोनों को देखकर, अच्छा अभी लगा देत है बहन, कहते हुए वो बिना हाथ धोए ही पानीपुरी बनाने वाला था कि तभी उसका किसी ने हाथ पकड़ लिया। उसने नज़र उठाकर देखा तो अर्नव था। वही आन्या और आजीविका अर्नव के चेहरे की तरफ देखने लगती है। का हुआ भैया, हमार हाथ काहे पकड़ रहे हो? तुमने हाथ में ग्लव्स क्यों नहीं पहने हैं? अर्नव बोला। वही जीवन वहां पर ही खड़ा था। वो बोला, मैंने तो पहले ही कहा था कि हाइजीन नहीं होती है। वही आन्या अपने सिर पर मारते हुए बोली, हद है, ये अमीरों के भी अलग ही चोचले होते हैं।
आन्या कहती है, भाई क्या कर रहे हो आप, खाने दो ना हमें, पहले ग्लव्स पहनो उसके बाद खिलाना। अर्नव जी वो पहन लेंगे, हाथ तो छोड़ो उनका, आन्या बोली तो अर्नव ने हाथ छोड़ दिया। बेचारा पानी पूरी वाला ग्लव्स कहाँ से लाता, वो तो वही रख पन्नी को अच्छे से पानी से धोकर पहन लेता है। साथ ही बड़बड़ा कर बोलता है, का अमीरों के बीच फंस गया, अभी हाथ में ग्लव्स कौन पहनता है। पानीपुरी वाले भैया ने पानापुरी बनाया और जैसे ही आन्या को देने लगा तो पहले ही अर्नव ने वो पानीपुरी उठाकर अपने मुंह में रख ली। आन्या और बाकी सभी उसकी तरफ देखने लगते हैं। अर्नव ने जैसे ही चबाना शुरू किया, मिर्च ज़्यादा होने की वजह से उसकी आंखों से आंसू आने लगे, चेहरा लाल पड़ गया और बड़ी मुश्किल से उसने पानीपुरी गले से नीचे उतारा। ज़्यादा मिर्च होने की वजह से उसकी हालत खराब हो जाती है और वो खांसने लगता है। मिर्ची मिर्ची पानी दो, पानी, अर्नव ने अपने मुंह से बाहर फूंक मारते हुए कहा। आन्या ने वही रखा हुआ पानी उठाकर अर्नव की तरफ बाया पर जीवन उसे रोकते हुए बोला, भाभी नहीं वो पानी नहीं, मैं कार से लेकर आ रहा हूँ। जीवन दौड़कर वहां से चला गया कार की तरफ और यहाँ अर्नव की हालत खराब हो रही थी। अब आन्या से देखा नहीं जाता तो वो अर्नव को वही पानी पिला देती है, जिसे पीने के बाद अर्नव को कुछ राहत मिलती है। आन्या उसकी पीठ को सहला रही थी। अर्नव की हालत खराब हो चुकी थी, वो कभी इतना स्पाइसी खाना खाता ही नहीं था। भाई आप ठीक हो? आजीविका बोली। अर्नव ने गहरी सांसें लेते हुए अपना सिर हिला दिया। वही जीवन वहां पर आया, तब तक आन्या ने पानी पिला दिया था। जीवन पानी की बोतल की तरफ देखने लगता है। आन्या ने अर्नव से कहा, ये क्या था अर्नव जी, तुम इतना स्पाइसी नहीं खा सकती, चलो घर चलो, जो भी तुम्हें खाना है घर पर बनवा दूंगा, अभी मॉम भी वेट कर रही है ना। आन्या ने अर्नव की तरफ देखा, फिर गुस्से से बोली, आप सच में अजीब है, अब मैं ये भी नहीं खा सकती, खैर जाने दो, इतना ड्रामा तो मैंने कभी अपने गांव में नहीं झेला जितना आपने एक पानीपुरी के लिए कर दिया। आन्या ऐसा नहीं है पर ये बहुत तीखा है। हाँ पता है, और लड़कियों को यही पसंद होता है। पर आन्या बोलने को हुई तभी अर्नव बोला, क्या पर?
पानीपुरी वाला उन चारों को देख रहा था, वही बाकी लोग जो वहां पर मौजूद थे वो भी उनको देख रहे थे। आन्या को ये बड़ा अजीब लगता है, जहां वो अपनी पसंद की चीज़ों को एंजॉय करना चाहती थी वही अब उसको कुछ भी बोलने का मन नहीं कर रहा था। वो अपनी साड़ी संभालते हुए बोली, मुझे अब कुछ नहीं खाना, मैं जा रही हूँ, अज्जू तुम भी आ जाओ। आम्या इतनी कहती है और वहाँ से कार की तरफ चली जाती है, जबकि अर्नव उसे देखते हुए, एंजल सुनो तो। लेकिन आन्या को ये सब बखेड़ा देखकर बहुत बुरा लगता है। वो अर्नव की एक भी बार नहीं सुनती और चुपचाप कार में आकर बैठ जाती है।